आज हम आपको रेफरेंस टैब के टेबल ऑफ कंटेंट ऑप्शन के अंतर्गत सभी ऑप्शंस की जानकारी दे रहे हैं। मान लीजिए कि आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में एक लंबे दस्तावेज पर काम कर रहे हैं, जैसे कि एक एकेडमिक डॉक्यूमेंट या एक बड़ी रिपोर्ट। प्रोजेक्ट के आधार पर यह दर्जनों या सैकड़ों पेजेस लंबा हो सकता है। यह याद रखना कठिन हो सकता है कि यदि कोई दस्तावेज इतना व्यापक होने पर किन पेजेस में कौन सी जानकारी है। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में आपको सामग्री की एक टेबल बनाने का एक आसान तरीका है टेबल ऑफ कंटेंट, जिससे आप अपने लेसन को व्यवस्थित और एक्सप्लोर करना आसान हो जाता है। सामग्री की टेबल बुक्स की शुरुआत में चैप्टर लिस्ट के समान है। यह दस्तावेज एक प्रत्येक सेक्शन के साथ-साथ उस पेज संख्या को सूचीबद्ध करता है जिस पर यह शुरू होता है। तो चलिए अब इसे प्रैक्टिकल तरह से समझते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। टेबल ऑफ कंटेंट का यूज़ करने के लिए आप देखेंगे हमने यहाँ पर एक डॉक्यूमेंट इंसर्ट किया हुआ है, जिसमें आप देखेंगे हमने पहला जो पेज है बिल्कुल ब्लैंक लिया हुआ है और बाकी के पेजेस पे हमने यहाँ पर कुछ डॉक्यूमेंट इंसर्ट किया हुआ है। और आपको समझने में आसान हो इसलिए हमने यहाँ पर पेज नंबर को भी यहाँ पर इंसर्ट किया हुआ है। आप देखेंगे पेज नंबर दो, तीन से लेकर के लास्ट आठ नंबर तक पेज हमने यहाँ पर इंसर्ट किया हुआ है। और जितने भी हमने पेजेस यहाँ पर इंसर्ट किए हैं सभी पेजेस में हमने कुछ यहाँ पर हेडिंग्स और उनकी सब हेडिंग्स यहाँ पर क्रिएट की हैं। तो टेबल ऑफ कंटेंट का यूज़ करने से पहले इन सभी पेजेस में हमें यहाँ पर हेडिंग्स का यूज़ करना होगा। आप देखेंगे होम टैब में हमें यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा स्टाइल के नाम से, और यहाँ पर आप देखेंगे हेडिंग वन और हेडिंग टू हमें दिखाई देगा। इनमें से हमें किसी ना किसी हेडिंग का यहाँ पर यूज़ करना होगा। तो सबसे पहले हम डॉक्यूमेंट में हेडिंग्स का यूज़ कर लेते हैं। इसके लिए हम चले जाते हैं व्यू टैब पर और यहाँ पर हम इसे वन पेज पर क्लिक कर लेते हैं ताकि हमारा जो डॉक्यूमेंट है वो यहाँ पर हमें क्लियर दिखाई दे। अब सबसे पहले हम चले जाते हैं पेज नंबर दो पर। पेज नंबर दो पर जाने के बाद इस वाले हेडिंग को हमने यहाँ पर सेलेक्ट किया और होम टैब में जाने के बाद हमने इसे कन्वर्ट कर दिया हेडिंग वन में। हम हेडिंग वन में जैसे इसे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर हेडिंग वन में हमारा डॉक्यूमेंट कन्वर्ट हो चुका है। इसके बाद स्क्रॉल करके हम यहाँ से नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद आप देखेंगे हमारे सामने यहाँ पर सेम पेज पर एक और हेडिंग हमें दिखाई दे रही है, यानी इस हेडिंग को हम इसकी सब हेडिंग बना लेते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे हेडिंग टू आपको दिखाई देगा। आपको यहाँ पर हेडिंग टू पे सीधे क्लिक कर देना है। जैसे आप इसे हेडिंग टू पे क्लिक करेंगे तो आपका ये डॉक्यूमेंट जो होगा वो हेडिंग टू में यहाँ पे कन्वर्ट हो जाएगा। इसी तरीके से स्क्रॉल करके हम नीचे और आ जाते हैं। पेज नंबर थ्री पर इस पहली वाली लाइन को हम यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं और इसे भी हम यहाँ पर हेडिंग वन में कन्वर्ट कर लेते हैं। हेडिंग वन में कन्वर्ट करने के बाद नीचे आते हैं। नीचे आने के बाद बाकी की जितनी भी हेडिंग्स हैं उन सभी को हम यहाँ पर हेडिंग टू में कन्वर्ट कर लेते हैं। मान लीजिए हमने इसको भी हेडिंग टू में कन्वर्ट कर लिया और इसको भी हमने हेडिंग टू में यहाँ पे कन्वर्ट कर लिया।
और नीचे जाने के बाद इस वाले डॉक्यूमेंट को हम वापस से हेडिंग वन कन्वर्ट कर लेते हैं, क्योंकि ये पेज नंबर फोर पर है तो यहाँ पर हम इसे हेडिंग वन दे देते हैं। हेडिंग वन देने के बाद नीचे आते हैं तो इस वाले डॉक्यूमेंट को हम यहाँ पर हेडिंग वन देंगे तो यहाँ पर हम एंटर प्रेस करके इसको नेक्स्ट पेज पर शिफ्ट कर देते हैं। नेक्स्ट पेज पर शिफ्ट करने के बाद हम इस डॉक्यूमेंट को वापस से सिलेक्ट करते हैं और इसे भी हम हेडिंग वन में कन्वर्ट कर लेते हैं। नीचे की तरफ आने के बाद इस डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट करके हम इसे हेडिंग टू बना देते हैं और उसके बाद इसे भी सिलेक्ट करके हम यहाँ पर हेडिंग टू बना देते हैं। इसी तरीके से आपके पास जितने भी डॉक्यूमेंट्स होंगे उन सभी डॉक्यूमेंट में आपको हेडिंग वन और हेडिंग टू का यहाँ पर यूज़ करना है। विदाउट हेडिंग वन और हेडिंग टू का यूज़ किए बिना आप यहाँ पर टेबल ऑफ कंटेंट का यूज़ नहीं कर सकते। तो इसी तरीके से हम यहाँ पर सभी डॉक्यूमेंट्स में हेडिंग वन और हेडिंग टू का यहाँ पर यूज़ कर लेते हैं। अब देखेंगे हमने सभी डॉक्यूमेंट को यहाँ पर हेडिंग्स में कन्वर्ट कर लिया है। इसके बाद इसे भी सिलेक्ट करके हम इसे भी हेडिंग वन में कन्वर्ट कर लेते हैं और सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स हमारे हेडिंग वन में कन्वर्ट हो चुके हैं। सभी डॉक्यूमेंट को हेडिंग्स में कन्वर्ट करने के बाद हम चले जाते हैं सबसे ऊपर पहले वाले पेज पर, यानी ब्लैंक वाले पेज पर। अब इसके बाद सबसे पहले हम यहाँ पर इसे मल्टीपल पेजेस व्यू में ला देते हैं ताकि आपको डॉक्यूमेंट बनता हुआ यहाँ पर दिखाई दे। इसके बाद ब्लैंक वाले पेज पर आपको यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको जाना है यहाँ से रेफरेंस टैब के अंदर। रेफरेंस टैब पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपको यहाँ पर टेबल ऑफ कंटेंट का एक ऑप्शन दिखाई देगा। इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर काफ़ी सारे कंटेंट के फॉर्मेट यहाँ पर दिखाई देंगे, जिसमें से आप किसी भी एक फॉर्मेट को यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मान लीजिए हम यहाँ पर ऑटोमेटिक टेबल टू को यहाँ पर सिलेक्ट करते हैं। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे हमारा यहाँ पर कंटेंट क्रिएट हो चुका है। अब मैं इसे थोड़ा सा जूम करके आपको दिखा देता हूँ। तो व्यू टैब में जाने के बाद यहाँ पर वन पेज को मैं सेलेक्ट करता हूँ। इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर हमारे सामने टेबल ऑफ कंटेंट का फॉर्मेट यहाँ पर क्रिएट हो चुका है। आप देखेंगे मल्टीपल मॉनिटर कंट्रोल वाला जो हमारा हेडिंग है वो यहाँ पर पेज नंबर दो पर है और उसी के नीचे आप देखेंगे अंडो एवरीवेयर की जो लाइन है वो यहाँ पर हमने सब हेडिंग क्रिएट की थी जो यहाँ पर पेज नंबर दो पर ये भी रिप्रेजेंट कर रही है। तो इसको मैं दिखा देता हूँ। नीचे की तरफ अगर आप जाएंगे तो पेज नंबर वन पर आप देखेंगे हमारी हेडिंग वन थी और उसके नीचे आप देखेंगे अंडो एवरीवेयर का जो ऑप्शन है वो पेज नंबर दो पर ही है, जो इसकी सब हेडिंग आपको यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहा है। तो इसी तरीके से आप देखेंगे आपका यहाँ पर कंटेंट क्रिएट हो चुका है। इसके अलावा टेबल ऑफ कंटेंट पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो नीचे की तरफ आपको एक और ऑप्शन दिखाई देगा, more table of content from office dot com. यानी यहाँ पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप ऑनलाइन भी यहाँ पर इंसर्ट कर सकते हैं। टेबल ऑफ कंटेंट के बहुत सारे फॉर्मेट आपको यहाँ पर ऑनलाइन भी मिल जाते हैं। इसके नीचे की तरफ अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा कस्टम टेबल ऑफ कंटेंट का, यानी यहाँ पर आप अपने हिसाब से टेबल ऑफ कंटेंट का जो फॉर्मेट होता है उसको कस्टमाइज कर सकते हैं। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे हमारे सामने यहाँ पर एक ऑप्शन ओपन हो जाएगा टेबल ऑफ कंटेंट का और यहाँ पर आपको हेडिंग्स यहाँ पर दिखाई देंगे, heading one, heading two, heading three के नाम से। और इसी तरीके से आप देखेंगे वेब प्रीव्यू भी आपको यहाँ पर दिखाई देगा। और यहाँ पर अगर आप डॉट्स की जगह पे लाइंस क्रिएट करना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप यहाँ पर लेवल्स को डिफाइन करना चाहते हैं तो अभी देखिए हमारे पास यहाँ पर थ्री हेडिंग्स यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रही हैं। अगर आप इसे इंक्रीज करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपकी हेडिंग्स यहाँ पे इंक्रीज हो जाएंगी। और उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने काफ़ी सारे फॉर्मेट्स आपको दिखाई देंगे, जिसमें से कोई भी फॉर्मेट आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर क्लासिक फॉर्मेट यूज़ किया तो क्लासिक फॉर्मेट में आप देखेंगे यहाँ पर हमारे पेज नंबर दिखाई दे रहे हैं, हेडिंग्स दिखाई दे रही है, बट बीच में कोई भी डॉट या कोई भी लाइन आपको दिखाई नहीं देगी।
इसी तरीके से यहाँ पर आप नीचे की तरफ जाएंगे, फैंसी का अगर यूज़ करेंगे तो फैंसी में भी आपका जो हेडिंग होगा वो बिल्कुल सीक्वेंस में आपको दिखाई देगा और पेज नंबर आपको दिखाई देगा, बट यहाँ पर कोई भी लाइन इंसर्ट नहीं होगी। तो मोस्टली हम यहाँ पर फ्रॉम टेम्पलेट्स का यहाँ पर यूज़ करेंगे और यहाँ से आप जो भी डॉट्स या लाइन जिसका भी यूज़ करना चाहें वो यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। सिलेक्ट करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने दो ऑप्शन आपको और दिखाई देंगे, जिसमें लिखा है show page numbers and right align page number. इसका मतलब यह है कि आपका जो पेज नंबर होगा वो यहाँ पर शो होना चाहिए, तो उसे आप यहाँ पर शो करा सकते हैं। अगर आप इसे यहाँ से टिक हटा देंगे तो आप देखेंगे पेज नंबर आपका यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है। इसी तरीके से आप देखेंगे यहाँ पर एक और ऑप्शन आपको दिखाई देगा राइट अलाइन पेज नंबर का। इस पर अगर आप टिक हटा देंगे तो आपका जो पेज नंबर का अलाइनमेंट होगा वो राइट से हट करके बिल्कुल हेडिंग के साथ में आपको यहाँ पे दिखाई देगा। तो मोस्टली हम यहाँ पर राइट अलाइन को भी यहाँ पर सेलेक्ट करके रखेंगे ताकि जो हमारा डॉक्यूमेंट है वो थोड़ा सा अच्छा दिखाई दे। और उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर एक और ऑप्शन आपको दिखाई देगा use hyperlink insert of page number, यानी कि अगर आप इस हेडिंग पर कंट्रोल के साथ क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आप उस हेडिंग पर पहुंच सकते हैं। अगर आप इस पर टिक रखेंगे तो इसके ऊपर लिंक का यूज़ होगा और अगर इस पर टिक नहीं रखेंगे तो लिंक का यहाँ पर यूज़ नहीं होगा। तो इसको सेलेक्ट करके जैसे हम यहाँ पर ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर येस टू ऑल का एक ऑप्शन आएगा। इस पर हम यहाँ पर इसे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद आप देखेंगे हमारे सामने वो कंटेंट यहाँ पर तैयार हो चुका है। तो कंट्रोल को दबा करके जैसे हम पहली वाली हेडिंग पर यहाँ पर आकर के क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा current document control plus click to follow link, यानी इस पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो ये डायरेक्टली हमें जंप करा देगा हमारी हेडिंग वन पर, यानी इसका लिंक क्रिएट हो चुका है उस टेबल ऑफ कंटेंट से। इसके अलावा आप किसी भी हेडिंग पर जाकर के जैसे क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आप उसी जगह पर यहाँ पर जंप कर जाएंगे। तो इस तरीके से आप टेबल ऑफ कंटेंट में डायरेक्टली लिंक भी क्रिएट कर सकते हैं। और अगर आप लिंक को हटाना चाहते हैं तो आप कस्टम ऑप्शन पर जा करके यहाँ से आपको इस टिक को हटाना होगा, जिससे आपका लिंक यहाँ पर हट जाएगा। तो इस तरीके से आप टेबल ऑफ कंटेंट के इन सभी ऑप्शन का यहाँ पर यूज कर सकते हैं। इसके बाद अगर नीचे की तरफ हम जाएंगे तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा रिमूव टेबल ऑफ कंटेंट का। इस पर अगर आप क्लिक करेंगे तो आपका जो भी यहाँ पर कंटेंट होगा वो यहाँ से रिमूव हो जाएगा, यानी जो भी हमने टेबल ऑफ कंटेंट यहाँ पर क्रिएट किया था वो यहाँ से हट जाएगा। तो हम कंट्रोल जेड करके इसे वापस से इंसर्ट कर लेते हैं। इंसर्ट करने के बाद हम इस टेबल ऑफ कंटेंट को यहाँ पर सेलेक्ट करके रखते हैं। सेलेक्ट करने के बाद आप देखेंगे आपको यहाँ पर एक और ऑप्शन दिखाई देगा save selection to table of content gallery. इस पर अगर आप क्लिक करेंगे तो आप इस कंटेंट को बिल्डिंग एंड ब्लॉक्स में यहाँ पर सेव कर सकते हैं और इस तरीके से आप अपने कंटेंट को यहाँ पर परमानेंटली सेव करके भी रख सकते हैं। इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर एक और ऑप्शन आपको दिखाई देगा अपडेट टेबल का। अपडेट टेबल का किस तरीके से यूज किया जाता है, जैसे मान लीजिए हम यहाँ से चले जाते हैं पेज नंबर नंबर दो पर और पेज नंबर दो पर जाने के बाद मान लीजिए हमने यहाँ से कुछ मैटर को सिलेक्ट करके डिलीट कर दिया और अब मैं चाहता हूँ कि जो मेरी हेडिंग होगी वो सिर्फ इतनी ही मुझे हेडिंग रखनी है, इससे ज़्यादा मुझे हेडिंग यहाँ पर नहीं रखनी। बट अगर हम टेबल ऑफ कंटेंट की ओर जा करके देखते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे इसके अंदर पूरी की पूरी लाइन आपको यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहा है।
तो आपको क्या करना है, सीधे अपडेट टेबल पर यहाँ पर क्लिक करना है। अपडेट टेबल पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर दो ऑप्शन आपको दिखाई देंगे। सबसे पहला ऑप्शन होगा आपका अपडेट पेज नंबर ओनली, यानी इसको सिलेक्ट करके अगर आप ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो आपका पेज नंबर सिर्फ अपडेट होगा। इसके अलावा यहाँ पर अगर आप सेकंड ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे, इसमें लिखा है अपडेट एंटर टेबल, यानी आपने अपने टेबल में कोई भी डाटा एक्स्ट्रा इंसर्ट किया है तो वो यहाँ पर अपडेट हो जाएगा। तो यहाँ पर जैसे हम इसे सेलेक्ट करके ओके बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे हमारी लाइन में जो भी हमने डाटा यहाँ से डिलीट किया था वो यहाँ से अपडेट हो चुका है। इसी तरीके से अगर आप पेज नंबर में कोई चेंजेस करना चाहते हैं, जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर किसी पेज को शिफ्ट कर देते हैं, यहाँ पर हमने इसको सिलेक्ट किया और कंट्रोल एंटर करके हमने यहाँ से पेज ब्रेक कर दिया। पेज ब्रेक करने के बाद आप देखेंगे हमने कुछ कंटेंट यहाँ पर शिफ्ट कर दिया है पेज नंबर दो से तीन पर। अब दो से तीन पर हमने जो पेज नंबर शिफ्ट किया है मैं उसे भी अपडेट करना चाहता हूँ, तो इसमें मैं वापस से अपडेट टेबल को सिलेक्ट करूंगा और यहाँ पर पहले वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करके जैसे मैं यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक करूंगा तो आप देखेंगे हमारा पेज नंबर यहाँ पर अपडेट हो चुका है। अभी जो हमारा पेज नंबर था वो पेज नंबर दो पर ये दोनों कंटेंट आ रहे थे। अब आप देखेंगे तो ये दोनों के दोनों कंटेंट हमारे पेज नंबर तीन पर शिफ्ट हो चुके हैं। तो इस तरीके से आप टेबल ऑफ कंटेंट के सभी ऑप्शन का यहाँ पर यूज कर सकते हैं। इसके बाद आप देखेंगे टेबल ऑफ कंटेंट में यहाँ पर एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा अपडेट टेबल का। तो ये अपडेट टेबल का ऑप्शन वही है जो मैंने रिसेंटली अभी आपको बताया। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप अपने कंटेंट में जो भी चीज़ अपडेट करना चाहते हैं डायरेक्टली आप इस पर क्लिक करके वहाँ से उसे अपडेट कर सकते हैं। और उसके बाद आप देखेंगे आपको यहाँ पर एक और ऑप्शन दिखाई देगा एड टेक्स्ट का, और एड टेक्स्ट में आप देखेंगे आपको यहाँ पर लेवल्स दिखाई दे रहे हैं। तो इस लेवल का किस तरीके से यूज़ किया जाता है मैं वो भी आपको क्लियर कर देता हूँ। इसके लिए हम यहाँ पर पेज नंबर दो पर आ जाएंगे। दो पर आने के बाद हम इसमें से किसी भी वर्ड को सिलेक्ट करके मान लीजिए हम उसे हेडिंग में कन्वर्ट कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पर हमने फॉर मैक यूजर को यहाँ पर सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करने के बाद हम इसे किसी लेवल में कन्वर्ट कर देते हैं। मान लीजिए हमने इसे यहाँ पर लेवल थ्री में कन्वर्ट कर दिया। लेवल थ्री पर इसे कन्वर्ट करने के बाद आप ऊपर की तरफ जैसे ही जाएंगे टेबल ऑफ कंटेंट वाले ऑप्शन पर और यहाँ पर अपडेट टेबल को सिलेक्ट करके यहाँ पर अपडेट एंटर टेबल को सिलेक्ट करके जैसे यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने फॉर मैक यूजर के नाम से हमारा वो डेटा यहाँ पर इंसर्ट हो जाएगा। यानी कि आप अपने कंटेंट में कोई भी लेवल अगर एक्स्ट्रा ऐड करना चाहते हैं, यानी कहीं पर भी आप हेडिंग के बजाय सब हेडिंग क्रिएट करना चाहते हैं, तो डायरेक्टली आप यहाँ पर लेवल्स का इजीली यूज कर सकते हैं। इसका मैं आपको एक और एग्जांपल क्रिएट करके बता देता हूँ। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर आ गए पेज नंबर तीन पर। पेज नंबर तीन पर आने के बाद यहाँ पर हम कुछ हेडिंग को यहाँ पर टाइप कर लेते हैं। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर टाइप कर दिया एक्सेल इन्फोटेक, और एक्सेल इन्फोटेक लिखने के बाद इस वर्ड को हमने सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद हम चले जाते हैं वापस से एड टेक्स्ट पर, और एड टेक्स्ट पर सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से हम इसे किसी लेवल में कन्वर्ट कर लेते हैं। जैसे मान लीजिए हमने इसको दे दिया लेवल वन। लेवल वन में इसे जैसे हम कन्वर्ट करेंगे तो हमारा ये पूरा का पूरा डॉक्यूमेंट एक तरीके से लेवल में कन्वर्ट हो जाएगा। आप कह सकते हैं एक तरीके से हेडिंग में कन्वर्ट हो जाएगा। और उसके बाद जैसे यहाँ पर आपने टेबल ऑफ कंटेंट को आप अपडेट करेंगे, जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर क्लिक किया और यहाँ पर आपको अपडेट एंटर टेबल को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर जैसे ओके बटन पे आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर एक्सेल इन्फोटेक के नाम से आपके सामने एक और हेडिंग यहाँ पर रिप्रेजेंट हो जाएगी। तो इस तरीके से आप टेबल ऑफ कंटेंट का यहाँ पर यूज कर सकते हैं।
आज हम आपको रेफरेंस टैब के फुटनोट ब्लॉक के अंतर्गत एंड नोट या फुटनोट के सभी ऑप्शंस की जानकारी दे रहे हैं। आपने कई बार देखा होगा कि अखबारों में या किताबों में किसी शब्द के आगे स्टार लगा हुआ होता है और नीचे की तरफ उसका अर्थ दिया हुआ होता है। उसे फुटनोट या एंड नोट कहा जाता है। फुटनोट या एंड नोट से आप अपने फाइल में लिखे गए किसी भी शब्द का मतलब उसी पेज पर या फाइल के एंड में लिख सकते हैं। इससे यह फ़ायदा होगा कि जब भी आप अपनी फाइल किसी को मेल करेंगे या किसी दूसरे व्यक्ति को पढ़ने के लिए देंगे तो वो उस शब्द का मतलब नीचे पढ़ सकता है, या फिर जब वह उस शब्द पर माउस का एरो लेकर जाएगा तो उसे उस शब्द का मतलब नीचे लिखा हुआ दिख जाएगा। तो चलिए इसे प्रैक्टिकल तरह से समझते हैं। एंड नोट या फुटनोट का यूज़ करने के लिए हमें सबसे पहले जाना होगा रेफरेंस टैब पर। रेफरेंस टैब पर जाने के बाद आप देखेंगे हमारे सामने यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा फुटनोट्स ब्लॉक का, और उसके अंदर आपको एंड नोट और फुटनोट के ऑप्शंस आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। सबसे पहले हम आपको फुटनोट इंसर्ट करना बता देते हैं। तो इसके लिए मान लीजिए हमने यहाँ पर एक डॉक्यूमेंट इंसर्ट किया हुआ है और जिस वर्ड पर भी आप फुटनोट का यूज़ करना चाहते हैं उस वर्ड को या तो आपको सिलेक्ट करना है और या तो फिर उस वर्ड के आगे आपको क्लिक कर देना है। हमने विंडोज़ के आगे क्लिक कर दिया है और क्लिक करने के बाद हमें जाना है फुटनोट पर और यहाँ पर फुटनोट पर क्लिक कर देना है। जैसे हम यहाँ फुटनोट पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे इस पेज के बिल्कुल लास्ट में आपको यहाँ पर फुटनोट दिखाई दे जाएगा। यहाँ पर आप उस शब्द के बारे में जो भी लिखना चाहते हैं वो यहाँ पे लिख सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम। अब इसके बाद आपको जाना है वापस से उसी जगह पर। आप यहाँ पर देखेंगे विंडोज़ के आगे आपको यहाँ पर वन लिखा हुआ दिखाई दे जाएगा, क्योंकि अभी हमने यहाँ पर सिर्फ एक फुटनोट का यूज़ किया है। और जैसे ही आप अपने माउस का कर्सर यहाँ पर लेकर जाएंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको फुटनोट दिखाई देगा। जो फुटनोट हमने वहाँ नीचे टाइप किया है वो फुटनोट आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। तो इस तरीके से आप यहाँ पर फुटनोट का यूज़ कर सकते हैं। इसी तरीके से मैं एक पेज पर और आपको फुटनोट का यूज़ करके दिखा देता हूँ। हम पेज नंबर दो पर आते हैं। पेज नंबर दो पर आने के बाद मान लीजिए हम यहाँ पर पीसी के आगे क्लिक करते हैं। पीसी के आगे क्लिक करने के बाद हम यहाँ पर फुटनोट पर जाते हैं और फुटनोट पर यहाँ पर क्लिक कर देते हैं। फुटनोट पर जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे इस पेज के बिल्कुल लास्ट में आपको यहाँ पर दो नंबर दिखाई देगा और यहाँ पर आप अपना फुटनोट टाइप कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं पर्सनल कंप्यूटर और उसके बाद हम वापस से उसी फुटनोट पर जाते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे उस फुटनोट के आगे दो लिखा हुआ दिखाई दे जाएगा, क्योंकि यहाँ पर हमने अभी दूसरा फुटनोट यूज़ किया है। और आप देखेंगे यहाँ पर पर्सनल कंप्यूटर आपको दिखाई देगा। जो फुटनोट हमने नीचे टाइप किया था वही फुटनोट आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। तो इस तरीके से आप फुटनोट का यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं एंड नोट की। तो एंड नोट के लिए हम मान लीजिए चले जाते हैं पेज नंबर तीन पर। पेज नंबर तीन पर जाने के बाद हम यहाँ पर पासवर्ड के आगे क्लिक करते हैं। एंड नोट लगाने के लिए भी आप पासवर्ड को सिलेक्ट कर सकते हैं या फिर पासवर्ड के लास्ट में आप क्लिक कर सकते हैं। तो मान लीजिए हम पासवर्ड के लास्ट में यहाँ पे क्लिक कर रहे हैं और यहाँ पर रेफरेंस टैब में हम वापस से फुटनोट ब्लॉक के अंदर यहाँ पर आप देखेंगे एंड नोट का आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही हम यहाँ पर एंड नोट पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे पेज के बिल्कुल लास्ट में, यानी जहाँ पर हमारा डॉक्यूमेंट बिल्कुल एंड हुआ है, बिल्कुल खत्म हुआ है, उस पेज के बिल्कुल लास्ट में आपको यहाँ पर एंड नोट दिखाई दे जाएगा। यहाँ पर आप जो भी एंड नोट टाइप करना चाहे वो यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। मान लीजिए हम यहाँ पर पासवर्ड दे देते हैं एक्सेल इन्फोटेक और इसके बाद हम पेज नंबर तीन पर वापस से जाते हैं। पेज नंबर तीन पर आने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर पासवर्ड के आगे एंड नोट आपको लिखा हुआ दिखाई दे जाएगा एक्सेल इन्फोटेक के नाम से। इसी तरीके से मान लीजिए हम एक और एंड नोट आपको लगा के दिखा देते हैं। इसके बाद हम चले जाते हैं नेक्स्ट पेज पर। मान लीजिए हम पेज नंबर फोर पर आ जाते हैं और पेज नंबर फोर पर आने के बाद इमोजी कीबोर्ड के आगे हम यहाँ पर क्लिक कर देते हैं और यहाँ पर भी हम एक एंड नोट का यूज करते हैं। तो वापस से चले जाते हैं रेफरेंस टैब के एंड नोट वाले ऑप्शन पर और यहाँ पर हम फिर से क्लिक करते हैं। जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे एक्सेल इन्फोटेक का जो हमारा पहला एंड नोट लगा था उसके ही जस्ट नीचे आप देखेंगे यहाँ पर आपको दो दिखाई दे जाएगा, यानी कि दूसरा एंड नोट आप यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। तो मान लीजिए हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं इसकी शॉर्टकट की। तो मान लीजिए हम यहाँ पर टाइप करते हैं विंडोज़, हमने यहाँ पर इमोजीज की शॉर्टकट की लिख दी है और उसके बाद हम चले जाते हैं वापस से उसी पेज नंबर पर। तो यहाँ पर आप देखेंगे इमोजीज कीबोर्ड के आगे सेकंड नंबर का आपको एंड नोट दिखाई देगा और इसके ऊपर जैसे ही आप कर्सर को लेकर जाएंगे तो यहाँ पर आपको इसकी शॉर्टकट की रिप्रेजेंट हो जाएगी जो एंड नोट हमने नीचे टाइप किया था। तो यानी कहने का सीधा मतलब ये है कि अगर आप यहाँ पर फुटनोट का यूज़ करते हैं तो फुटनोट लगता है पेज के बिल्कुल लास्ट में, यानी जिस पेज पर आप फुटनोट का यूज़ कर रहे हैं उसी पेज के बिल्कुल लास्ट में आपको फुटनोट दिखाई देगा। और एंड नोट बेसिकली लगता है पेज के बिल्कुल लास्ट में। आप पूरे डॉक्यूमेंट में किसी भी वर्ड के ऊपर अगर आप फुटनोट का यूज़ करते हैं तो वो पेज के बिल्कुल लास्ट में आपको दिखाई देगा। तो इस तरीके से आप एंड नोट और फुटनोट का यूज कर सकते हैं। फुटनोट ब्लॉक में आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा नेक्स्ट फुटनोट का। इसके बगल में जैसे आप ड्रॉप डाउन एरो पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर चार ऑप्शन दिखाई देंगे। मान लीजिए कि आप पहले फुटनोट पर हैं और पहले फुटनोट से आप दूसरे फुटनोट पर जाना चाहते हैं तो इस ऑप्शन पर जाने के बाद यहाँ पर जैसे ही नेक्स्ट फुटनोट पर आप क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्टली यहाँ पर नेक्स्ट फुटनोट पर चले जाएंगे। आप देखेंगे यहाँ पर पीसी जो था हमारा वो हमारा दूसरा फुटनोट था और इसके बाद हम जैसे यहाँ पर प्रीवियस फुटनोट का यूज़ करेंगे तो आप देखेंगे हमने जो प्रीवियस फुटनोट लगाया था वो विंडोज़ लगाया था। आप देखेंगे हम विंडोज़ पर यहाँ पर जंप कर चुके हैं।
इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर हम पहले वाले एंड नोट पर हैं और अगर हमें दूसरे एंड नोट पर जाना है तो हम यहाँ पर वापस से इसी ऑप्शन पर जाएंगे और यहाँ पर हम करेंगे नेक्स्ट एंड नोट। जैसे ही हम यहाँ पर नेक्स्ट एंड नोट पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे इमोजीज कीबोर्ड के आगे हमने यहाँ पर सेकंड एंड नोट लगा रखा था, ये डायरेक्टली हमें उस जगह पर पहुँचा देगा। इसके बाद अगर आप वापस से उसी एंड नोट पर जाना चाहते हैं तो आपको वापस से इसी ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको यूज़ करना है प्रीवियस एंड नोट। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे हम वापस से पहले वाले एंड नोट पर जंप कर चुके हैं। इसके बाद आप नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पर देखेंगे, आपके सामने एक और ऑप्शन आपको दिखाई देगा शो नोट्स का। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक डायलॉग बॉक्स दिखाई देगा और इसमें आपसे पूछा जाएगा कि आप क्या देखना चाहते हैं, नोट देखना चाहते हैं या फुट नोट का एरिया देखना चाहते हैं। तो मान लीजिए हम यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं एंड नोट और यहाँ पर इसे जैसे हम ओके बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे हमने जितने भी एंड नोट यहाँ पर लगाए हुए हैं वो सभी एंड नोट आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएंगे। तो इस तरीके से एम एस वर्ड में आप एंड नोट और फुट नोट का यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा अब मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आप एंड नोट या फुट नोट को हटाना चाहते हैं तो वो आप किस तरीके से हटा सकते हैं। हमने स्टार्टिंग में विंडोज़ पर सबसे पहला फुट नोट यहाँ पर यूज़ किया था, तो इसको हटाने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है और अपने कीबोर्ड से बैक स्पेस दबाना है दो बार। जैसे आप कीबोर्ड से बैक स्पेस दबाएंगे तो आपका यहाँ पर फुटनोट हट जाएगा। सेम इसी तरीके से आप दूसरे पेज पर जो हमने दूसरा फुटनोट यहाँ पर यूज़ किया था हम उसे भी इसी तरीके से हटा सकते हैं। आप देखेंगे पीसी पर हमने यहाँ पर दूसरा फुटनोट यूज़ किया था, तो इसको क्लिक करके जैसे हम यहाँ पर बैक स्पेस दबाएंगे तो आप देखेंगे आपका ये फुटनोट भी यहाँ से क्लियर हो चुका है। इसके अलावा अगर आप पेज के लास्ट में जाकर के देखेंगे तो यहाँ पर आपको कोई भी फुटनोट दिखाई नहीं देगा और इसी तरीके से पेज नंबर वन के अगर लास्ट में आप देखेंगे तो यहाँ पर भी आपको कोई फुटनोट दिखाई नहीं देगा, क्योंकि वहाँ से आपने फुटनोट को क्लियर कर दिया तो यहाँ से भी फुटनोट आपका क्लियर हो जाएगा। सेम इसी तरीके से अगर आप एंड नोट को हटाना चाहते हैं तो यहाँ पर एंड नोट को भी आप यहाँ से हटा सकते हैं। आपको यहाँ पर क्लिक करना है और अपने कीबोर्ड से दो बार बैक स्पेस दबाना है। आप देखेंगे हमारा पहला जो एंड नोट था वो यहाँ से हट चुका है। इसी तरीके से हम दूसरा एंड नोट हटा लेते हैं। कीबोर्ड के आगे आप देखेंगे यहाँ पर हमने एक और एंड नोट यूज़ किया था, तो इस पर जैसे ही हम दो बार बैक स्पेस यूज़ करेंगे तो ये एंड नोट भी हमारा यहाँ से हट चुका है। अब पेज के बिल्कुल लास्ट में मैं आपको जाके दिखा देता हूँ, तो आप देखेंगे यहाँ पर हमारा कोई भी एंड नोट आपको दिखाई नहीं देगा। तो इस तरीके से आप एम एस वर्ड में एंड नोट और फुट नोट के सभी ऑप्शंस का यूज़ कर सकते हैं। आज हम आपको रेफरेंस टैब के रिसर्च ब्लॉक के अंतर्गत सर्च ऑप्शन की जानकारी दे रहे हैं। मान लीजिए आप कोई रिपोर्ट बना रहे हैं या फिर कोई डॉक्यूमेंट चेक कर रहे हैं और उसमें आपको किसी भी चीज़ की डिटेल देखनी है, चाहे वह कोई प्रसिद्ध व्यक्ति हो, स्थान हो, कोई नियम हो या फिर कोई वर्ड ही क्यों ना हो। ऐसे में यदि आप एम एस वर्ड छोड़कर ऑनलाइन सर्च करते हैं तो कई बार लिखने या पढ़ने का फ्लो टूट जाता है, हम डिस्टर्ब होते हैं और इसमें काफ़ी समय लग जाता है। ऐसे में आप सर्च ऑप्शन की सहायता से आप वर्ड में किसी भी चीज़ के बारे में वेब से पूरी जानकारी निकाल सकते हैं। चलिए आपको सर्च ऑप्शन का उपयोग बता देते हैं।
सर्च ऑप्शन का यूज़ करने के लिए आप देखेंगे रेफरेंस टैब में आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा सर्च का। इस ऑप्शन को यूज़ करने के लिए मान लीजिए कि हम यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन सर्च करना चाहते हैं, तो हम यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट को सिलेक्ट करेंगे और सर्च वाले ऑप्शन पर जाकर के यहाँ पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप सर्च वाले ऑप्शन पर यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे माइक्रोसॉफ्ट से रिलेटेड वेब पर जितना भी रिजल्ट होगा वो आपको यहाँ पर दिखाई दे जाए, जिसमें सबसे पहले आप देखेंगे यहाँ पर विकीपीडिया के अंदर जो भी इंफॉर्मेशन है वो आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है। माइक्रोसॉफ्ट से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है वो यहाँ पे आपको दिखाई दे रही है। इसके नीचे जैसे हम स्क्रॉल करेंगे तो आप देखेंगे माइक्रोसॉफ्ट से रिलेटेड जितनी भी वेबसाइट्स हैं वो यहाँ पर आपके सामने रिप्रेजेंट हो रही हैं, जिसमें से आप किसी भी लिंक पर डायरेक्टली क्लिक करके वेब पेज को ओपन कर सकते हैं। मान लीजिए हमने इस वाले लिंक पर क्लिक किया तो आप देखेंगे यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस की ऑफिशियल वेबसाइट आपके सामने रिप्रेजेंट हो गई है। आप डायरेक्टली यहाँ से किसी भी चीज़ के बारे में सर्च कर सकते हैं। इसके बाद हम इसे बेसिकली कैंसिल कर देते हैं। वापस अपने डॉक्यूमेंट पर आने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने काफ़ी सारी कैटेगरीज दी गई हैं और इन कैटेगरीज में आप देखेंगे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन दिए गए हैं, जैसे कि ऑल। ऑल का मतलब आप इसमें सभी चीज़ों को सर्च करना चाहते हैं माइक्रोसॉफ्ट से रिलेटेड। इसके बाद जो भी इंफॉर्मेशन है उनमें से सभी चीज़ों को आप यहाँ पे सर्च करना चाहते हैं। अगर आप यहाँ पर वेब को सिलेक्ट करेंगे, वेब का मतलब है आपको यहाँ पर सभी वेबसाइट दिखाई देंगी। जिस भी वेबसाइट को आप यहाँ पर ओपन करना चाहते हैं डायरेक्टली आप वन क्लिक से उसको यहाँ पे ओपन कर सकते हैं। इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन आपको दिखाई देगा मीडिया का। अगर आप यहाँ पर मीडिया को सिलेक्ट करते हैं तो आपको यहाँ पर केवल इमेजेस दिखाई देंगी। माइक्रोसॉफ्ट से रिलेटेड जितनी भी इमेजेस यहाँ पर होंगी वो सभी इमेजेस आपको यहाँ पे दिखाई देंगी। इसी तरीके से अगर आप यहाँ पर हेल्प की बात करें तो माइक्रोसॉफ्ट से रिलेटेड हेल्प की जितनी भी इंफॉर्मेशन होगी वेब पर वो सभी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे दिखाई देगी। इसी तरीके से अगर हम बात करें यहाँ पर फाइल्स की, तो फाइल पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे हमारे पूरे सिस्टम में माइक्रोसॉफ्ट से रिलेटेड जितनी भी फाइल्स हैं, चाहे वो एम एस वर्ड की हो, चाहे वो एक्सेल की हो, चाहे वो पावर पॉइंट की हो, वो सभी फाइल्स आपको यहाँ पे दिखाई दे जाएगी। यहाँ पर चाहें तो आप यहाँ पर जाकर के इसे फिल्टर भी कर सकते हैं। फिल्टर में जैसे आप ये चाहते हैं कि आपको केवल एम एस वर्ड की फाइल देखनी है, बाकी कोई भी फाइल आपको नहीं चाहिए, तो यहाँ पर केवल आप एम एस वर्ड को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने सिर्फ और सिर्फ एम एस वर्ड की ये फाइल रिप्रेजेंट हो रही है। अगर आप यहाँ पर ऑल पे टिक कर देंगे तो आपको यहाँ पर जितनी भी फाइलें दिखाई देंगी, जिस फाइल में भी हमने यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट का यूज़ किया होगा वो सभी फाइलें आपको यहाँ पे दिखाई दे जाएगी। इसी तरीके से नीचे की तरफ अगर हम बात करें यहाँ पर दिस फाइल की, तो दिस फाइल पे जैसे ही हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो इस फाइल में जितनी जगह पर हमने माइक्रोसॉफ्ट का यूज़ किया है, यानी माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का हमने यहाँ पर यूज़ किया है, वो सभी वर्ड यहाँ पर आपको हाईलाइट होकर के दिखाई दे जाएंगे। तो इस तरीके से आप अपने सेम डॉक्यूमेंट में रहते हुए किसी भी वर्ड के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन आसानी से सर्च कर सकते हैं।
अब इसके बाद मान लीजिए आप यहाँ पर फीचर वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं और इसके ऊपर राइट क्लिक करते हैं। राइट क्लिक करने के बाद आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर सर्च का ऑप्शन दिखाई देगा। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो वापस से आपका डायलॉग बॉक्स यहाँ पर ओपन हो जाएगा और ओपन होने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे आपके सामने एक ड्रॉप डाउन एरो दिखाई देगा। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर नाउन भी रिप्रेजेंट करेगा, वर्ब भी रिप्रेजेंट करेगा, ऑरिजिन भी रिप्रेजेंट करेगा। इसी से रिलेटेड यहाँ पर जितने भी सेंटेंस होंगे वो भी आपको यहाँ पर दिखाई देंगे, नाउन प्रोनाउन भी आपको यहाँ पर दिखाई देगा। तो बेसिकली ये जो ऑप्शन है ये बेसिकली एक ब्राउजर की तरीके से काम करता है। मान लीजिए आप गूगल को ओपन किए बिना आप यहाँ पर कुछ भी सर्च करना चाहते हैं तो डायरेक्टली आप एम एस वर्ड में इस फीचर की मदद से आप डायरेक्टली किसी भी टेक्स्ट के बारे में या किसी भी वर्ड के बारे में आप आसानी से सर्च कर सकते हैं और उसकी वेबसाइट पर डायरेक्टली यहाँ से रिडायरेक्ट हो सकते हैं। तो इस तरीके से आप एम एस वर्ड में रिसर्च ऑप्शन के अंतर्गत सर्च ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं। आज हम आपको रेफरेंस टैब के साइटेशन एंड बिब्लियोग्राफी ब्लॉक के अंतर्गत सभी ऑप्शंस की जानकारी दे रहे हैं। एम एस वर्ड दुनिया का सबसे पावरफुल वर्ड प्रोसेसर है। यहाँ पर सब लोग अलग-अलग तरह से काम करते हैं, आर्टिकल लिखते हैं, रिपोर्ट तैयार करते हैं या बुक भी टाइप करते हैं। अगर आप खुद की बुक लिखते हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर आप अलग-अलग राइटर के किताबों का उल्लेख करते हैं या उनकी किताबों से कोई आर्टिकल लेते हैं, कुछ कॉपी करते हैं, तो आपको वहाँ उसका स्रोत देना पड़ता है, यानी साइटेशन देना पड़ता है। आपको बताना पड़ता है या जो लाइन है या जो पैराग्राफ है या जो घटना है या मैंने उस बुक से ली है। एम एस वर्ड में इसको लिखने के लिए एक अलग से ऑप्शन दिया गया है या रेफरेंस टैब के अंतर्गत दिया गया है, जिसको हम कहते हैं साइटेशन एंड बिब्लियोग्राफी। तो चलिए अब हम आपको साइटेशन एंड बिब्लियोग्राफी के ऑप्शन का उपयोग बता देते हैं। दोस्तों, एम एस वर्ड में साइटेशन एंड बिब्लियोग्राफी का यूज़ करने के लिए आप देखेंगे हमने यहाँ पर एक आर्टिकल को कॉपी किया हुआ है अपनी वेबसाइट से, और अब मैं चाहता हूँ कि जो भी हमने आर्टिकल यहाँ से कॉपी किया है उस कॉपी के लास्ट में मैं एक साइटेशन देना चाहता हूँ कि ये जो डॉक्यूमेंट है, ये जो पैराग्राफ है, ये मैंने उस वेबसाइट से लिया है। तो इसके लिए आपको यहाँ पर रेफरेंस टैब पर जाना होगा और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा इंसर्ट साइटेशन का। इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सबसे पहला ऑप्शन दिखाई देगा ऐड न्यू सोर्स का, इस पर आपको क्लिक कर देना। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। हमने ये जो मैटर है वो बेसिकली एक वेबसाइट से लिया है, तो यहाँ पर हम अपनी वेबसाइट को सेलेक्ट करेंगे। इसके अलावा आप देखेंगे यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन दिए गए हैं। जिस मैटर को आपने जहाँ से भी लिया है उस चीज़ को यहाँ पर सेलेक्ट करके उसकी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर फिल करनी होगी। जैसे मान लीजिए अगर आपने किसी बुक से किसी मैटर को लिया है तो उसके आपको ऑथर का नाम यहाँ पर टाइप करना होगा, टाइटल टाइप करना होगा, ईयर टाइप करना होगा, सिटी टाइप करना होगा और पब्लिशर टाइप करना होगा। इसी तरीके से अगर आपने कोई बुक सेक्शन से डाटा लिया है तो आप उसे यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं, आर्टिकल से लिया है तो आप उसे सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपने किसी रिपोर्ट का यूज़ किया है तो यहाँ पर आप रिपोर्ट को सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। तो बेसिकली हमने ये जो डेटा लिया है वेबसाइट से लिया है, तो इसलिए हम यहाँ पर वेबसाइट को सिलेक्ट करेंगे।
वेबसाइट को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको ऑथर का नाम डालना है, तो यहाँ पर बेसिकली मैं अपना नाम डाल देता हूँ क्योंकि ये जो मैटर है वो मैंने अपनी वेबसाइट से लिया है। तो यहाँ पर मैं टाइप कर देता हूँ पांडे विनोद। यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने नेम ऑफ वेब पेज है, तो यहाँ पर आपको वेब पेज का नाम देना होगा, यानी कि आपकी जो वेबसाइट है, जो मैटर आपने कॉपी किया है उसका वेब पेज नाम क्या है, तो वो आपको यहाँ पे डालना होगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे हमारी वेब पेज का जो नाम है वो hidden tricks inside Windows 10 है, तो इसको हम यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, इसे यहाँ से कॉपी कर लेंगे और कॉपी करने के बाद हम यहाँ पर आकर के इसको पेस्ट कर दें। इसके नीचे आप देखेंगे यहाँ पर आपसे पूछ रहा है नेम ऑफ वेबसाइट, तो यहाँ पर आपको अपनी वेबसाइट का पूरा यूआरएल डालना होगा। तो यूआरएल आपको कैसे मिलेगा, आप देखेंगे हमारा जो वेब पेज है वो यहाँ पर है और आपका जो यूआरएल होगा वो आपका ये पूरा का पूरा यूआरएल होगा। तो इसको हम यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल सी से इसको कॉपी करेंगे और कॉपी करने के बाद यहाँ पर ला करके इसको पेस्ट कर देंगे। इसी तरीके से नीचे की तरफ आपको ईयर देना होगा कि ये कब लिखा गया था, तो यहाँ पर मान लीजिए हमने इसे दे दिया 2022। मंथ अगर आपको याद है तो डाल सकते हैं, डे अगर आपको याद है तो डाल सकते हैं, अदरवाइज आप इसे छोड़ भी सकते हैं। नीचे की तरफ आपको दिखाई देगा यूआरएल, तो यहाँ पर आपको अपनी वेबसाइट का यूआरएल डालना है। जैसे एग्जाम्पल के लिए आप देखेंगे यहाँ पर आपको एग्जाम्पल दिखाई दे रहा है, तो हम अपना यूआरएल यहाँ पर डाल देते हैं। तो हम चले जाते हैं वापस से अपने वेब पेज पर और हमारा जो यूआरएल है वो यहाँ से यहाँ तक का है, तो इसको पूरा हम सेलेक्ट करके यहाँ से इसको हम कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद यहाँ इसे पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपका जो टैग नेम है वो खुद से जनरेट हो जाएगा। अब इसके बाद आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ओके बटन पर यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर विनोद 2022 के नाम से यहाँ पर साइटेशन हमारा इंसर्ट हो चुका है। इसी तरीके से अगर मान लीजिए ये वाला जो मैटर है, इस मैटर को मान लीजिए मैंने किसी बुक से इंसर्ट किया है, तो यहाँ पर मैं आपको एक और साइटेशन लगा के दिखा देता हूँ। इसके लिए हम वापस से जाएंगे इंसर्ट साइटेशन पर और यहाँ पर जाएंगे ऐड न्यू सोर्स पर। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर हम क्लिक करके बुक को सिलेक्ट कर लेते हैं। मान लीजिए हमने यहाँ पर बुक को सिलेक्ट किया और बुक को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर हम ऑथर का नाम डाल देते हैं। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर ऑथर का नाम डाल दिया कुमार विनोद, और उसके बाद टाइटल में मान लीजिए हमने यहाँ पर डाल दिया एक्सेल इन्फोटेक, और उसके बाद ईयर के अंदर मान लीजिए हमने डाल दिया 2022 और सिटी में मान लीजिए हमने डाल दिया यहाँ पर न्यू दिल्ली। और उसके बाद पब्लिशर में आप कोई भी नाम डाल सकते हैं, जैसे कि मान लीजिए हमने यहाँ पर दे दिया A B C P V T dot L T D यानी प्राइवेट लिमिटेड। और इसके बाद आप देखेंगे इसका भी टैग यहाँ पर जनरेट हो चुका है। तो इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसे ओके बटन पर क्लिक कर देंगे। ओके बटन पर क्लिक करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर भी विनोद 2022 यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है। अब बेसिकली हमें यहाँ पर कैसे पता चलेगा कि कौन सा साइटेशन कहाँ से लिया गया है। इसमें भी हमारा विनोद 2020 नजर आ रहा है और यहाँ पर भी हमारा विनोद 2020 नजर आ रहा है। अब हम ये चाहते हैं कि हमने जितने भी साइटेशन इस पूरे मैटर में यूज़ किए हैं, यानी इस पूरे मैटर को बनाने में हमने जितने भी साइटेशन का यहाँ पर यूज़ किया है, वो सारे के सारे साइटेशन यहाँ पर इंसर्ट हो जाए पूरी इन्फॉर्मेशन के साथ। उसके लिए हमें यूज़ करना होगा बिब्लियोग्राफी का। यहाँ पर बिब्लियोग्राफी पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर तीन ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। तीन ऑप्शन में से आप यहाँ पे कोई भी ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। मान लीजिए हमने पहला वाला ऑप्शन यहाँ पर सेलेक्ट किया और उस पर क्लिक कर दिया, तो आप देख सकते हैं हमारा यहाँ पर बिब्लियोग्राफी ओपन हो चुका है।
सबसे पहले आप देखेंगे यहाँ पर एक्सेल Infotech के नाम से हमने जो साइटेशन इंसर्ट किया था बुक वाला, वो आपको ऊपर दिखाई दे रहा है। उसके नीचे की तरफ आप देखेंगे यहाँ पर हिडन टिप्स एंड ट्रिक्स के नाम से हमने इसको यूआरएल से कॉपी किया तो उसकी पूरी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है। इसके अलावा अगर आप इसका फॉर्मेट चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे स्टाइल का आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा। इस पर क्लिक करके आप यहाँ से कोई भी स्टाइल सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर इस वाले स्टाइल को सिलेक्ट किया और इस स्टाइल को सिलेक्ट करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है एक्सेल Infotech बुक, यानी ये जो साइटेशन लिया गया है वो एक बुक से लिया गया है। और उसके बाद आप देखेंगे हिडन टिप्स एंड ट्रिक्स, ये जो साइटेशन लिया गया है ये बेसिकली हमारा ऑनलाइन लिया गया है। आप देख सकते हैं इसमें हमारा ऑनलाइन दिखाई दे रहा है और इसमें हमारा बुक दिखाई दे रहा है। तो इस तरीके से आप साइटेशन और बिब्लियोग्राफी का यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे आपको एक और ऑप्शन दिखाई देगा मैनेज सोर्स का। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे हमने जो भी साइटेशन यहाँ पर क्रिएट किया हुआ है वो साइटेशन आपको यहाँ पे दिखाई देगा। इसमें से आप अपने साइटेशन को सिलेक्ट करके यहाँ पर उसके अंदर एडिटिंग कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमने विनोद कुमार एक्सेल Infotech को सिलेक्ट किया और यहाँ पर आप एडिट पे क्लिक करके इसके अंदर जो भी चेंजेस करना चाहें वो चेंजेस कर सकते हैं। अगर आप वॉल्यूम ऐड करना चाहें तो वॉल्यूम को भी आप यहाँ पे इजीली ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप यहाँ पर हिडन टिप्स एंड ट्रिक्स को सेलेक्ट करेंगे तो आप उसके अंदर भी यहाँ पे एडिटिंग कर सकते हैं। इसके अलावा आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने न्यू का भी एक ऑप्शन दिखाई देगा। इस पर क्लिक करके आप एक नया सोर्स क्रिएट कर सकते हैं। इसके अलावा आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने और भी ऑप्शन है। इसके अलावा अगर आप इस साइटेशन को यहाँ से डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ से आप डिलीट भी कर सकते हैं। अगर आप कॉपी करना चाहते हैं तो यहाँ से कॉपी भी कर सकते हैं। अगर आप ब्राउजिंग करना चाहते हैं तो ब्राउज से जा करके आप अपने साइटेशन को यहाँ पे ब्राउज भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप एम एस वर्ड में साइटेशन एंड बिब्लियोग्राफी का यूज़ कर सकते हैं। आज हम आपको रेफरेंस टैब के कैप्शन ब्लॉक के अंतर्गत सभी ऑप्शंस की जानकारी दे रहे हैं। जब आप एक ऐसी किताब पढ़ते हैं जिसमें ढेर सारे चित्र दिए गए होते हैं, ढेर सारी टेबल दी गई होती है या फिर चार्ट दिए गए होते हैं, तो वहाँ पर उन चित्रों के नीचे कुछ उनकी इन्फॉर्मेशन दी गई होती है, तो वो इन्फॉर्मेशन कैप्शन कहलाई जाती है। इसके अलावा बुक के लास्ट में या फिर शुरुआत में एक टेबल बनाई जाती है जिससे हम आसानी से किसी भी चित्र पर, टेबल पर या फिर चार्ट पर आसानी से पहुंच सकें। एम एस वर्ड में भी आप कैप्शन का इस्तेमाल करके आप ऐसी टेबल बना सकते हैं। एम एस वर्ड में इस तरह की टेबल बनाने में आपको एक और फ़ायदा होगा कि आप किसी भी टेबल या फिगर पर अगर तुरंत पहुंचना चाहते हैं तो आपको केवल अपने कीबोर्ड से कंट्रोल बटन को दबा करके अपने माउस से लेफ्ट बटन पर क्लिक करना होगा, जिससे आप आसानी से उस फिगर या उस टेबल पर पहुंच सकते हैं। चलिए अब इसे प्रैक्टिकल तरह से समझते हैं। आप देखेंगे हमने एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर एक डॉक्यूमेंट इंसर्ट किया हुआ है जिसके अंदर हमने कुछ टेबल्स लिए हैं, कुछ इमेजेस लिए हैं, कुछ चार्ट्स लिए हैं और इसके अलावा हमने दो चार यहाँ पर इमेजेस लिए हैं।
तो इसमें कैप्शन लगाने के लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको किसी टेबल पर यहाँ पर क्लिक करना होगा, उस टेबल को सिलेक्ट करना होगा। सिलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पर राइट क्लिक करिए। राइट क्लिक करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा इंसर्ट कैप्शन का। आप इस पर क्लिक कर दीजिए। इस पर क्लिक करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा कैप्शन का। यही सेम ऑप्शन अगर आप चाहें तो रेफरेंस टैब के कैप्शन ब्लॉक के अंदर आप देखेंगे इंसर्ट कैप्शन का आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा। इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे वही सेम ऑप्शन आपको यहाँ पर भी दिखाई देगा। तो यहाँ से भी आप इसे यूज कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर इस टेबल के ऊपर एक कैप्शन क्रिएट कर लेते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे कैप्शन में टेबल वन आपको दिखाई देगा। यहाँ पर लेबल में ड्रॉप डाउन पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको चार्ट भी दिखाई दे रहा है, इक्वेशन भी दिखाई दे रहा है, फिगर्स भी दिखाई दे रहा है, टेबल्स भी दिखाई दे रहा है और लेजेंड्स भी दिखाई दे रहा है। तो बेसिकली हमने यहाँ पर टेबल को सेलेक्ट किया है, तो इसलिए हम यहाँ पर टेबल को सेलेक्ट करेंगे। टेबल को सिलेक्ट करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर इसकी पोजीशन है, तो पोजीशन में आप जो कैप्शन चाहते हैं वो अबव यानी ऊपर की तरफ चाहते हैं या नीचे की तरफ चाहते हैं। तो बेसिकली हम इसके कैप्शन को यहाँ नीचे की तरफ रखेंगे, तो हम यहाँ पर बिलो सेलेक्टेड आइटम को सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर नीचे आपको एक और ऑप्शन दिखाई देगा न्यू लेबल का। अगर आप टेबल के बजाय यहाँ पर कोई और लेबल क्रिएट करना चाहते हैं तो उसके लिए आप सिंपली न्यू टेबल पर क्लिक करिए। न्यू लेबल पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप कोई भी लेबल का नाम दे सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर नाम दे देते हैं जीएसटी, और इसके बाद जैसे हम यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर जो इसकी कैटेगरी है वो जीएसटी नाम से यहाँ पर ऐड हो जाएगी। तो बेसिकली हम इस कैप्शन को यहाँ पर नहीं चाहते हैं तो इसको हम सिलेक्ट करके यहाँ से इसे डिलीट लेबल कर देंगे। हम यहाँ पर वापस से टेबल को सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे आपको एक और ऑप्शन दिखाई देगा नंबरिंग्स का। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे फॉर्मेट दिखाई देंगे नंबरिंग्स के। तो यहाँ पर आप अपने हिसाब से अल्फ़ाबेट को भी ले सकते हैं, रोमन को भी ले सकते हैं या, या फिर नंबरिंग को यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर बेसिकली हम नंबर को ही सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर हम इसे ओके बटन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद इसके आगे हम अपना कैप्शन टाइप कर लेते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं गुड्स एंड सर्विस टैक्स और उसके बाद यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक कर देंगे। जैसे हम यहाँ ओके बटन पर क्लिक करेंगे तो इस टेबल के जस्ट नीचे आप देखेंगे यहाँ पर आपको टेबल वन और यहाँ पर गुड्स एंड सर्विस टैक्स आपको दिखाई दे जाएगा। तो इस तरीके से आप किसी भी इमेज पर, किसी भी टेबल पर या तो किसी भी चार्ट के ऊपर इस तरीके का कैप्शन लगा सकते हैं। तो इसी तरीके से हम नीचे की तरफ आते हैं। नीचे की तरफ आप देखेंगे यहाँ पर हमने एक चार्ट लिया हुआ है, तो इस चार्ट को हम यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, चार्ट के ऊपर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पर हमें ऑप्शन दिखाई देगा कैप्शन का। इंसर्ट कैप्शन पे हम क्लिक करेंगे। जैसे हम यहाँ पर इंसर्ट कैप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर हमें टेबल दिखाई दे रहा है, बट ये जो डॉक्यूमेंट है हमारा वो टेबल नहीं है, वो एक चार्ट है। तो यहाँ पर हम इसे चार्ट को सिलेक्ट करेंगे। चार्ट को सिलेक्ट करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर भी आप इसे कैप्शन दे सकते हैं। तो मान लीजिए हम यहाँ पर चार्ट को एक कैप्शन दे देते हैं। कैप्शन टाइप करने के बाद आप यहाँ पर पोजीशन को सेट कर लीजिए बिलो फ्रॉम सेलेक्टेड आइटम और यहाँ सिंपली ओके बटन पे क्लिक कर दीजिए। ओके बटन पे क्लिक करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर चार्ट वन आपको दिखाई दे रहा है। नीचे की तरफ आप जाएंगे तो नीचे की तरफ आपको एक इमेज दिखाई देगा। सेम इस इमेज पर भी हम कैप्शन को यूज कर सकते हैं। तो इसके ऊपर हम राइट क्लिक करेंगे वापस से इंसर्ट कैप्शन पर क्लिक करेंगे। इंसर्ट कैप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर अब आप देखेंगे आपको चार्ट दिखाई दे रहा है। तो बेसिकली हमारा जो लेबल है वो चार्ट नहीं है, वो एक फिगर है। यहाँ पर हम ड्रॉप डाउन को सिलेक्ट करके यहाँ पर फिगर को सिलेक्ट करेंगे और फिगर के सामने यहाँ पर अपना कैप्शन टाइप कर दीजिए। जैसे मैं यहाँ पर टाइप कर देता हूँ वाईफाई डिवाइस। वाईफाई डिवाइस लिखने के बाद हम यहाँ पर ओके बटन पर सिंपली क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद आप देखेंगे इसके जस्ट नीचे फिगर वन वाईफाई डिवाइस आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। और उसके बाद हम नीचे की तरफ और जाते हैं। यहाँ पर भी हमने कुछ इमेजेस इंसर्ट की हैं, तो इसके ऊपर भी हम फटाफट कैप्शन लगा लेते हैं। राइट क्लिक करेंगे, इंसर्ट कैप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम टाइप कर देते हैं विंडोज़ टेन। उसके बाद यहाँ पर ओके बटन पे क्लिक करेंगे। नीचे की तरफ आप देखेंगे इसका भी कैप्शन यहाँ पर लग गया। और भी जितनी इमेजेस हैं मैं इस पर फटाफट कैप्शन क्रिएट कर लेता हूँ। इंसर्ट कैप्शन पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पर मैं इसका भी कैप्शन टाइप कर लेता हूँ, जिसके बाद यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक कर देता हूँ। तो इस तरीके से आपके पास जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं, जितने भी इमेजेस या फिर फिगर्स हैं, उन सभी पर आप यहाँ पे कैप्शन यूज कर सकते हैं। आप देखेंगे हमारा जो ये वाला कैप्शन है वो सेंटर में यहाँ पर आ रहा है, तो इसको आप लेफ्ट में करने के लिए होम बटन पर जाकर के यहाँ पर लेफ्ट अलाइनमेंट को सिलेक्ट करेंगे तो आपका ये जो कैप्शन है वो लेफ्ट साइड में एडजस्ट हो जाएगा। अब हमें इसकी टेबल इंसर्ट करनी है, तो हम यहाँ पर नीचे की तरफ आ जाते हैं। नीचे की तरफ आने के बाद यहाँ पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर इस टेबल को इंसर्ट करेंगे। तो टेबल को इंसर्ट करने के लिए हमें जाना होगा यहाँ से रेफरेंस टैब पे। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा इंसर्ट टेबल एंड फिगर का, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर जैसे ही यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर काफ़ी सारे फॉर्मेट दिखाई देंगे कि आप, आप किस तरीके का टेबल प्रीव्यू चाहते हैं। तो यहाँ से आप टैब लीडर को भी सिलेक्ट कर सकते हैं, जैसा भी आप यहाँ पर चाहते हैं वैसे डॉट्स को यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पर नीचे की तरफ आपको दिखाई देगा कैप्शन लेबल। तो यहाँ पर जिस कैप्शन को आप सिलेक्ट करेंगे केवल वही कैप्शन आपको यहाँ पर रिप्रेजेंट होगा। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर चार्ट का यूज़ किया था, फिगर का यूज़ किया था और टेबल का यूज़ किया था। तो सबसे पहले हम यहाँ पर फिगर को सिलेक्ट करते हैं। फिगर को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर ओके बटन पे हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। ओके बटन पे जैसे हम क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे हमने यहाँ पर तीन फिगर्स को इंसर्ट किया था, तीनों के तीनों फिगर्स आपको यहाँ पर दिखाई दे रही हैं और साथ ही उनके पेज नंबर्स भी आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। जैसे मान लीजिए फिगर वन की अगर हम बात करें वाईफाई डिवाइस की, वो हमारा बेसिकली पेज नंबर फोर पर है। और अगर हम बात करें फिगर नंबर टू की विंडोज़ टेन ऑपरेटिंग सिस्टम की, तो वो बेसिकली हमारा पेज नंबर छः पर है। और इसी तरीके से अगर हम बात करें पेज नंबर थ्री की, तो वो आप देखेंगे यहाँ पर पेज नंबर सात पे आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। इसी तरीके से अगर आप यहाँ पर टेबल को इंसर्ट करना चाहते हैं, यानी जितनी भी टेबल इस डॉक्यूमेंट में है सभी टेबल्स को यहाँ पर इंसर्ट करना चाहते हैं, तो उसके लिए भी आपको इसी ऑप्शन पर जाना होगा और यहाँ पर आपको केवल कैप्शन चेंज कर देना होगा। यहाँ पर क्लिक करके जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर टेबल को सिलेक्ट करेंगे और जैसे यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे हमने जितनी भी टेबल इस डॉक्यूमेंट में बनाई थी वो यहाँ पर इंसर्ट हो गई है। बेसिकली हमने केवल एक टेबल का यहाँ पर यूज़ किया था, तो गुड्स एंड सर्विस टैक्स का वो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। इसी तरीके से हमने चार्ट भी बनाया था, तो चार्ट के लिए भी आप सेम इसी ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको केवल चार्ट को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर ओके बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपका जो चार्ट का टेबल था वो भी आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। अब अगर आप किसी टेबल पे, किसी चार्ट पे या किसी फिगर पर जाना चाहते हैं तो आपको अपने कीबोर्ड से केवल कंट्रोल बटन को दबा के रखना है और यहाँ पर जिस भी टेबल या जिस भी फिगर पर आप क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्टली उस फिगर पर यहाँ पर पहुंच जाएंगे, यानी डायरेक्टली आप उस कैप्शन पर जंप कर जाएंगे। तो इसी तरीके से अगर आप किसी टेबल पर जाना चाहते हैं या किसी चार्ट पर जाना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप कंट्रोल को दबा करके जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप सीधे उस चार्ट पर यहाँ पर जंप कर जाएंगे।
इसके अलावा अगर मान लीजिए यहाँ पर हम कुछ एडिटिंग कर लेते हैं, मान लीजिए हमने यहाँ पर इसके कैप्शन में कुछ चेंजेस कर दी, मान लीजिए यहाँ पर स्टूडेंट परफॉर्मेंस लिखा है तो इसके आगे हम यहाँ पर कुछ ऐड कर लेते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर ऐड कर देते हैं इन इंडिया। एडिटिंग करने के बाद नीचे की तरफ अगर आप जाते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे हमारी उस टेबल में किसी तरह की कोई भी एडिटिंग नहीं हुई है। तो आपको यहाँ पर सिंपली इस वाली टेबल को क्लिक करके यानी सिलेक्ट करके रखना होगा और यहाँ पर आपको रेफरेंस टैब में एक ऑप्शन दिखाई देगा अपडेट टेबल का, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा अपडेट एंड टेबल का, इसको आपको सिलेक्ट करना है। और जैसे यहाँ पर ओके बटन पे आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर जो भी हमने एक्स्ट्रा एडिटिंग की थी अपने उस कैप्शन में वो यहाँ पर अपडेट हो गई। इसी तरीके से अगर आप फिगर में एडिटिंग करना चाहते हैं या फिर टेबल में एडिटिंग करना चाहते हैं, यानी टेबल और फिगर के कैप्शन में कोई एडिटिंग करना चाहते हैं तो डायरेक्टली आप इसे यहाँ से अपडेट कर सकते हैं। इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर एक और ऑप्शन आपको दिखाई देगा cross-reference का। तो cross-reference से रिलेटेड मैंने एक वीडियो बनाई हुई है, मैं आई बटन पर आपको इसका लिंक दे दूंगा, वहां से इसे देख सकते हैं। लेकिन इस वीडियो में भी मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल इसका दिखा देता हूँ कि cross-reference बेसिकली किस तरीके से काम करता है। तो बेसिकली ये भी एक लिंक जनरेट करने का ही काम करता है। जैसे मान लीजिए हम नीचे की तरफ आ जाते हैं और इसमें से किसी भी टेबल या फिगर का हम कोई लिंक बनाना चाहते हैं किसी अदर पेज पर, सेम जैसे हमने यहाँ पर कंट्रोल दबा करके हम डायरेक्टली उस फिगर पर पहुंच गए थे, उसी तरीके से आप cross-reference का यूज करके आप लिंक जनरेट कर सकते हैं। तो कैसे कर सकते हैं, इसके लिए आपको सिंपली cross-reference पर क्लिक करना होगा। cross-reference पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर रेफरेंस टाइप सेलेक्ट करेंगे। रेफरेंस टाइप में आप यहाँ पर जो भी सेलेक्ट करना चाहते हैं, जैसे मान लीजिए आप कोई चार्ट सेलेक्ट करना चाहते हैं, यानी आपने किसी चार्ट का यूज़ किया है या फिर किसी इक्वेशन का यूज़ किया है, फिगर का यूज़ किया है या टेबल का यूज़ किया है। तो बेसिकली हमने तीन चीज़ों का यूज़ किया है यहाँ पर, चार्ट का, फिगर का और टेबल का। तो हम यहाँ से मान लीजिए टेबल को सिलेक्ट करते हैं। टेबल को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे हमारी वो टेबल दिखाई दे जाएगी। इसी तरीके से अगर आप यहाँ पर फिगर को सिलेक्ट करेंगे तो हमने जितनी भी फिगर्स का यहाँ पर इस डॉक्यूमेंट में यूज़ किया होगा वो सभी फिगर आपको यहाँ पे दिखाई दे जाएंगी। तो इसमें से आप कुछ भी सिलेक्ट कर लीजिए। जैसे मान लीजिए हम पहला वाला फिगर यहाँ पर सिलेक्ट करते हैं और यहाँ पर इसे इंसर्ट कर देते हैं। इंसर्ट पर क्लिक करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर वो कैप्शन हमें दिखाई देगा। और अगर आप इस कैप्शन पर डायरेक्टली जाना चाहते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे करंट डॉक्यूमेंट पर जाने के लिए आपको कंट्रोल प्लस फॉलो लिंक पर क्लिक करना होगा। तो आपको क्या करना है, कंट्रोल दबा के रखना है, इस वाले टेक्स्ट पर सिंपल क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये डायरेक्टली आपको उसी जगह पर जंप करा देगा जिस तरीके का काम हमारा यहाँ इंसर्ट टेबल फिगर भी कर रहा था। तो इस तरीके से आप रेफरेंस टैब के कैप्शन ब्लॉक के सभी ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं। आज हम आपको रेफरेंस टैब के इंडेक्स ब्लॉक के अंतर्गत सभी ऑप्शंस की जानकारी दे रहे हैं। यदि आप चाहते हैं कि आपके डॉक्यूमेंट में कुछ ऐसे वर्ड लिखे हैं जिनका आप सिमिलर वर्ड अलग से दर्शाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको मार्क एंट्री के ऑप्शन का उपयोग करना होगा।
इस ऑप्शन की मदद से आप अपने डॉक्यूमेंट में किसी भी वर्ड के जितने भी सिमिलर वर्ड्स हैं उन सभी वर्ड्स को अलग से इंडेक्स कर सकते हैं। तो चलिए अब इसे प्रैक्टिकल तरह से समझ। आप देखेंगे हमने यहाँ पर एक डॉक्यूमेंट लिया हुआ है जिसमें हमने कुछ वर्ड्स को हाईलाइट किया हुआ है रेड कलर से, और इसके नीचे की तरफ अगर मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पर आप देखेंगे हमने उनके रिलेटेड वर्ड्स का एक इंडेक्स यहाँ पर तैयार किया हुआ है। अगर आप इस तरीके से अपने किसी भी डेटा का इंडेक्स तैयार करना चाहते हैं किसी भी वर्ड के सिमिलर वर्ड से रिलेटेड, तो आप किस तरीके से इसे कर सकते हैं, तो चलिए आइए सीखते हैं। मान लीजिए इस डॉक्यूमेंट के कुछ वर्ड्स को हम सिमिलर वर्ड से इंडेक्स करना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको रेफरेंस टैब पर जाना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा इंडेक्स ब्लॉक का, और यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखाई देगा मार्क एंट्री का। तो इसका आप किस तरीके से यूज़ करेंगे, सबसे पहले आपको उस वर्ड को सेलेक्ट करना पड़ेगा जिस वर्ड का आप सिमिलर वर्ड यहाँ पर टाइप करना चाहते हैं। तो उसके लिए मान लीजिए हम यहाँ पर ऑफिस को सेलेक्ट करते हैं और यहाँ पर हम चले जाते हैं मार्क एंट्री पर। मार्क एंट्री पर जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर मार्क इंडेक्स एंट्री का एक डायलॉग बॉक्स आपके सामने रिप्रेजेंट हो जाएगा और यहाँ पर आपको मेन एंट्री में ऑफिस लिखा हुआ दिखाई दे जाएगा। इसके बाद सब एंट्री के अंदर आप अपने ऑफिस से रिलेटेड जो भी आपका सिमिलर वर्ड है यहाँ पर वो टाइप कर दीजिए। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं एजेंसी। एजेंसी टाइप करने के बाद यहाँ पर आपको करंट पेज को ही सेलेक्ट करके रखना है और नीचे की तरफ आपको मार्क पर क्लिक कर देना है। तो आप देखेंगे यहाँ पर ऑफिस के जस्ट बगल में उसका सिमिलर वर्ड आपको दिखाई देगा और इसके अलावा आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने कुछ मार्क्स बनकर के रिप्रेजेंट हो जाएंगे। इन मार्क्स को कैसे हटाया जाता है मैं लास्ट में आपको वो भी बता दूंगा। सबसे पहले हम सभी वर्ड्स को यहाँ पर मार्क कर लेते हैं। तो इसके बाद मान लीजिए हम यहाँ पर डिस्कस को मार्क करना चाहते हैं, तो डिस्कस पर आने के बाद आपको डबल क्लिक करना है। जैसे आप डिस्कस पर डबल क्लिक करेंगे और यहाँ पर मार्क एंट्री पर आकर के जैसे एक बार क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर मेन एंट्री में डिस्कस यहाँ पर दिखाई दे जाएगा और उसका सब एंट्री यानी कि जो भी इससे सिमिलर वर्ड है वो यहाँ पर आप टाइप कर दीजिए। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं टॉक ओवर और उसके बाद सेम एज it is यहाँ पर भी इसे मार्क कर दीजिए। इसे मार्क करने के बाद हम नेक्स्ट वर्ड को यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं। इसके बाद हम यहाँ पर फर्दर को सेलेक्ट करते हैं। फर्दर को सेलेक्ट करने के बाद वापस से आपको यहीं पर ही क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पर इसका सब एंट्री यहाँ पर टाइप कर देना है। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं अपोजिट। अपोजिट टाइप करने के बाद हम इसे भी यहाँ पे मार्क कर देते हैं। मार्क करने के बाद हम नेक्स्ट वर्ड को सिलेक्ट करते हैं। इसी तरीके से जितने भी वर्ड्स आपके पास हैं उन सभी वर्ड्स को यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए। मान लीजिए हम यहाँ पर मोस्ट को सेलेक्ट करते हैं और वापस से हम मार्क एंट्री पर क्लिक करते हैं। आप देखेंगे वापस से मोस्ट यहाँ पर दिखाई दे जाएगा और उसके बाद यहाँ पर इसका जो सिमिलर वर्ड है वो यहाँ पर टाइप कर दीजिए। जैसे मैं यहाँ पर टाइप कर देता हूँ हाईएस्ट और उसके बाद यहाँ पर मार्क कर देता हूँ। सेम एज it is. इसी तरीके से बाकी के सभी वर्ड्स को फटाफट यहाँ पर मार्क कर लेते हैं। तो बाकी जो हमारा वर्ड है, मान लीजिए हम यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं इंट्रोड्यूस को और इंट्रोड्यूस को सेलेक्ट करने के बाद वापस से हम मार्क पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर इसका भी सिमिलर वर्ड यहाँ पे टाइप कर देते हैं।
तो मान लीजिए इसका जो सिमिलर वर्ड है वो यहाँ पर हम मीट डाल देते हैं। मीट डालने के बाद यहाँ पर इसे मार्क कर देते हैं। मार्क करने के बाद अब हम यहाँ पर इंफॉर्मेशन पर डबल क्लिक करते हैं और यहाँ पर वापस से मार्क एंट्री को सिलेक्ट करते हैं और यहाँ पर इंफॉर्मेशन का जो सिमिलर वर्ड है वो यहाँ पे टाइप कर देते हैं। जैसे मान लीजिए हमने टाइप कर दिया डेटा और यहाँ पर इसे मार्क कर देते हैं। आप देखेंगे यहाँ पर हमने सिक्स वर्ड्स का यहाँ पर सिमिलर वर्ड मार्क कर दिया है। इसके बाद आपको यहाँ पर क्लोज पर क्लिक कर देना है। क्लोज पर क्लिक करने के बाद आप देखेंगे जितने भी हमने वर्ड्स यहाँ पे टाइप किए थे उन सभी वर्ड्स का यहाँ पर सिमिलर वर्ड ई एक्स यानी कि एग्जाम्पल के तौर पर आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। जैसे ऑफिस की अगर हम बात करें तो ऑफिस का हमने यहाँ पर रखा था एजेंसी, उसी तरीके से अगर हम डिस्कस की बात करें तो यहाँ पर आप देखेंगे टॉक ओवर दिखाई दे रहा है। फर्दर की बात करें तो आप देखेंगे यहाँ पर अपोजिट दिखाई दे रहा है और अगर इन्फॉर्मेशन की बात करें तो आप देखेंगे यहाँ पर डेटा दिखाई दे रहा है। मोस्ट की बात करें तो यहाँ पर हाईएस्ट दिखाई दे रहा है और इसके जस्ट नीचे इंट्रोड्यूस की अगर हम बात करें तो यहाँ पर मीट दिखाई दे रहा है। तो इस तरीके से हमने सभी वर्ड्स को यहाँ पर मार्क कर लिया है। मार्क करने के बाद जहाँ पर भी आप इसका इंडेक्स तैयार करना चाहते हैं आपको वहाँ पर एंटर करके नीचे आ जाना है। मान लीजिए हम यहाँ पर इसका इंडेक्स तैयार करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको सिंपली क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आप देखेंगे आपको एक ऑप्शन यहाँ पर दिखाई देगा इंसर्ट इंडेक्स का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर इंसर्ट इंडेक्स पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर इंडेक्स के नाम से आपको एक यहाँ पर डायलॉग बॉक्स दिखाई देगा और यहाँ पर आपको दिखाई देगा इसका प्रीव्यू कि आपका जो इंडेक्स है वो इस तरीके से आपको यहाँ पे दिखाई देगा। अब आप कितने कॉलम में इसे इंडेक्स करना चाहते हैं तो बेसिकली हमारे पास ज़्यादा डेटा नहीं है तो हम यहाँ पर एक कॉलम को यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। लैंग्वेज आपको छेड़ना नहीं है, लैंग्वेज आपको जो बाय डिफॉल्ट है वो यही रखनी है। और नीचे की तरफ आप देखेंगे यहाँ पर आपको काफ़ी सारे टेम्पलेट्स दिखाई दे रहे हैं जिसमें से आप यहाँ पे कोई भी टेम्पलेट यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम अगर यहाँ पर फैंसी को सेलेक्ट करते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पर फैंसी का फॉर्मेट आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। इसी तरीके से अगर आप फ्रॉम टेम्पलेट्स की बात करें तो यहाँ पर जो बाय डिफॉल्ट टेम्पलेट्स है आपको वो दिखाई देगा। तो हम फिलहाल यहाँ पर इसे यही सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद डायरेक्टली आपको यहाँ पर ओके बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपका सेक्शन ब्रेक आपको दिखाई दे जाएगा और उसके बाद आपके जितने भी सिमिलर वर्ड्स थे वो आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। अब मान लीजिए इस मार्क को हटाने के लिए हमें क्या करना होगा, हमें जाना है सीधे होम टैब पर। होम टैब पर जाने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे पैराग्राफ ब्लॉक के अंदर यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा शो और हाइड का, तो इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे जो मार्क्स हमारे सामने यहाँ पर दिखाई दे रहा था वो सभी मार्क्स यहाँ पे हट चुके हैं और बेसिकली आपका जो इंडेक्स था वो यहाँ पर क्रिएट हो चुका है। अब मान लीजिए आप यहाँ पर किसी वर्ड को यहाँ पर ऐड करना चाहते हैं, जैसे मान लीजिए मैं चाहता हूँ कि ऑफिस का एक और रिलेटेड वर्ड यहाँ पर मैं ऐड करना चाहता हूँ, तो उसे आप किस तरीके से ऐड कर सकते हैं। तो उसके लिए हम यूज़ करेंगे यहाँ पर अपडेट इंडेक्स का, तो उसे आप किस तरीके से कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम वापस से चले जाते हैं ऑफिस वाले टेक्स्ट पर और ऑफिस वाले टेक्स्ट को हम वापस से सेलेक्ट करते हैं और वापस से हम चले जाते हैं रेफरेंस टैब पर और यहाँ पर हम वापस से मार्क एंट्री को क्लिक करते हैं। मार्क एंट्री को क्लिक करने के बाद और यहाँ पर हम इसका सिमिलर वर्ड यहाँ पर टाइप कर देते हैं। जैसे मान लीजिए सेकंड सिमिलर वर्ड जो हम टाइप करना चाहते हैं वो हम टाइप कर देते हैं डिपार्टमेंट। डिपार्टमेंट टाइप करने के बाद सिंपली आपको मार्क पर यहाँ पर क्लिक कर देना है। मार्क पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे वापस से हमारा वो मार्क यहाँ पे ऐड हो चुका है और उसके बाद यहाँ से हम इसे क्लोज कर देंगे। क्लोज करने के बाद यहाँ पर आपको ऑफिस को सेलेक्ट करके रखना है, यानी जहाँ पर भी आप इसे इंसर्ट करना चाहते हैं आप उसके लास्ट में यहाँ पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा अपडेट इंडेक्स का, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर ऑफिस के जस्ट नीचे एजेंसी जो था हमने पहले ऐड किया था और उसके बाद जो हमने अभी डिपार्टमेंट ऐड किया है वो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे इंडेक्स के अंदर अपडेट इंडेक्स का भी यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने डॉक्यूमेंट में किसी भी सिमिलर वर्ड को अलग से इंडेक्स कर सकते हैं। आज हम आपको रेफरेंस टैब के टेबल ऑफ अथॉरिटीज़ के अंतर्गत सभी ऑप्शंस की जानकारी दे रहे हैं। यदि आपके पास कोई ऐसा डॉक्यूमेंट है जिसमें बहुत सारी कैटेगरी जैसे कि fruits, junk food and vegetables को दर्शाया गया है और आप चाहते हैं कि जितनी भी कैटेगरी हमने डॉक्यूमेंट में बनाई है उन सभी कैटेगरी का एक टेबल तैयार हो जाए और बाद में अगर हम कोई और कैटेगरी उसमें ऐड करना चाहें तो वह भी हम आसानी से कर सकें। तो यह काम हम मार्क साइटेशन की मदद से किसी भी कैटेगरी को मार्क करके और टेबल ऑफ अथॉरिटीज़ यानी टीए की मदद से आप मार्क की गई सभी कैटेगरी को एक साथ एक पेज पर इंडेक्स कर सकते हैं, जिसकी मदद से आप किसी भी कैटेगरी तक आसानी से पहुंच सकते हैं, क्योंकि उस कैटेगरी के आगे इंडेक्स पर पेज नंबर भी लिखा होता है, जैसे कि टेबल ऑफ कंटेंट में होता है। तो चलिए अब हम इसे प्रैक्टिकल तरह से समझते हैं। आपको समझाने के लिए आप देखेंगे हमने यहाँ पर पहले से ही एक टेबल ऑफ अथॉरिटीज़ का एक इंडेक्स तैयार किया हुआ है। जैसा कि आप देखेंगे हमने जो सबसे पहली कैटेगरी ली है वो यहाँ पर फ्रूट्स के लिए है, दूसरी जो कैटेगरी है वो हमारी जंक फूड की है और तीसरी हमारी वेजिटेबल्स की है। आप देखेंगे फ्रूट्स के अंदर हमारे पास यहाँ पर लेमन, स्ट्रॉबेरी और ऑरेंज जो आपको दिखाई दे रहा है वो पेज नंबर दो पर आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। नीचे की तरफ अगर मैं आपको स्क्रॉल करके दिखाऊं तो यहाँ पर आप देखेंगे पेज नंबर दो पर एडवांटेज ऑफ फ्रूट्स है, यानी कि इसमें तीनों फ्रूट्स यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, जैसे लेमन्स की बात करें, स्ट्रॉबेरी की बात करें और ऑरेंज की बात करें। इसी तरीके से अगर हम ऊपर की तरफ वापस से जाते हैं और उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर जंक फूड है और यहाँ पर आप देखेंगे पेज नंबर फोर आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, यानी जंक फूड के जितने भी हमने कैटेगरीज यहाँ पे ली हैं वो यहाँ पर पेज नंबर फोर पर आपको रिप्रेजेंट कर रहा है। तो इसी तरीके से अगर हम यहाँ पर पेज नंबर फोर पर चले जाते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पर एडवांटेज ऑफ जंक फूड है और उसके जितने भी आपकी कैटेगरीज हैं वो यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है। इसी तरीके से पेज नंबर थ्री पर अगर हम आते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे एडवांटेज ऑफ वेजिटेबल्स हैं और इसके भी कैटेगरीज आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है। अब आप यहाँ पर देखेंगे हमारा जो फ्रूट्स है वो पेज नंबर दो पर है, बट जंक फूड जो है वो हमारा पेज नंबर चार पर आपको दिखाई दे रहा है और नीचे जो वेजिटेबल है वो हमारा यहाँ पर पेज नंबर तीन पर आपको दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर आप देखेंगे ये जो हमारे फ्रूट्स और जंक फूड्स और वेजिटेबल्स हैं इनको बेसिकली अल्फ़ाबेट के हिसाब से सॉर्ट किया गया है। ये बाय डिफॉल्ट आपका जो टेबल ऑफ अथॉरिटी है वो इसको बाय डिफॉल्ट सॉर्ट कर देता है।
जैसे हम बात करें एफ के बाद जो अगला टेक्स्ट आता है, यानी अगर हम ए बी सी डी को रीड करते हैं तो एफ के बाद जो अगला टेक्स्ट आता है वो जे आता है और जे के बाद हमारा वी आता है। जैसे मैं बात करूं एफ के बाद जी एच आई और उसके बाद जे आ जाता है, तो यानी एफ के बाद जे हमारा जो है वो सीक्वेंस में है और उसके बाद हमारा वी आता है। तो इस तरीके से हमारा ये इंडेक्स बना हुआ है। अब मैं आपको बताता हूँ कि अगर आप इस तरीके का इंडेक्स क्रिएट करना चाहते हैं तो आप किस तरीके से उसे कर सकते हैं। तो इसके लिए हम यहाँ पर एक नई फाइल ले लेते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे हमने वही डॉक्यूमेंट फिर से इंसर्ट किया है। तो इसके लिए सबसे पहले हमें यहाँ पर क्लिक करना है, यानी आपके पेज के सबसे स्टार्टिंग वर्ड पर क्लिक करना है। आपको अपने कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस एंटर प्रेस करना है। जैसे ही आप कंट्रोल प्लस एंटर प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर पेज वन ब्लैंक आ जाएगा। मैं इसे मल्टीपल पेजेस में व्यू करके आपको दिखा देता हूँ। आप व्यू टैब में जाइए और यहाँ पर मल्टीपल पेजेस को सिलेक्ट करिए। मल्टीपल पेजेस को जैसे हम सेलेक्ट करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर हमारा एक ब्लैंक पेज है और बाकी जितनी भी हमारी कैटेगरीज है वो यहाँ पर आपको नीचे दिखाई दे रही है। टेबल ऑफ अथॉरिटीज़ का यूज़ करने के लिए अब हमें जाना होगा यहाँ से रेफरेंस टैब में और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा मार्क साइटेशन का। मार्क साइटेशन का यूज़ करने के लिए सबसे पहले हमें अपनी कैटेगरीज को सेलेक्ट करना होगा। तो वापस से हम अपने पेज को जूम कर लेते हैं। जूम करने के बाद हम नीचे की तरफ आते हैं स्क्रॉल करके और यहाँ पर सबसे पहले हम लेमन्स को सेलेक्ट करते हैं। सबसे पहले लेमन्स को सेलेक्ट करने के बाद हमें जाना होगा यहाँ पर रेफरेंस टैब के मार्क साइटेशन वाले ऑप्शन पर। इस पर जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर मार्क साइटेशन का आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स रिप्रेजेंट हो जाएगा। और इसके बाद कैटेगरीज के अंदर जैसे आप स्क्रॉल बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारी कैटेगरीज दिखाई देगी, जिसमें हमें अपनी कैटेगरी रखनी है फ्रूट्स। तो आप यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर हमारी फ्रूट्स के नाम से कोई भी कैटेगरी आपको यहाँ पे दिखाई नहीं दे रही है। तो अगर आपके पास कोई भी कैटेगरी आपको दिखाई ना दे तो आप खुद से कोई भी कैटेगरी कैसे कस्टमाइज़ कर सकते हैं, मैं आपको वो बता देता हूँ। तो जैसे मान लीजिए यहाँ पर जो पहले से ही कैटेगरीज दी गई हैं उन्हें छोड़कर नीचे की तरफ आप देखेंगे यहाँ पर आपको कुछ नंबर्स दिखाई दे रहे हैं। तो इनमें से कोई भी नंबर आप सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पर टेन नंबर को सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा कैटेगरी का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे टेन नंबर की जगह पर आप क्या रिप्लेस करना चाहते हैं। तो हम यहाँ पर अपना रिप्लेस वर्ड यहाँ पर टाइप कर देते हैं। मुझे यहाँ पर क्या चाहिए, मुझे यहाँ पर फ्रूट्स चाहिए, तो मैं यहाँ पर फ्रूट्स टाइप कर देता हूँ। फ्रूट्स टाइप करने के बाद यहाँ पर आपको दिखाई देगा रिप्लेस का एक ऑप्शन, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर हमारी फ्रूट की कैटेगरी ऐड हो चुकी है। और उसके बाद आप इसे सेलेक्ट करके यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक कर देंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर कैटेगरी में आपको फ्रूट्स दिखाई दे जाएगा। इसके बाद सीधे आपको यहाँ पर मार्क पर जाना है और यहाँ पर जैसे आप मार्क पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपका जो लॉन्ग साइटेशन है, यानी कि जो साइटेशन हमने क्रिएट किया था वो यहाँ पर आपको दिखाई दे जाएगा। इसी तरीके से इस कैटेगरी में जितनी भी साइटेशन आप ऐड करना चाहते हैं आप ऐड कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम सेकंड साइटेशन यहाँ पर यूज़ करते हैं, सेकंड साइटेशन हम यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं स्ट्रॉबेरी को, तो यहाँ पर हम स्ट्रॉबेरी को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर मार्क साइटेशन पर जाकर के क्लिक कर देंगे। तो आप देखेंगे यहाँ पर स्ट्रॉबेरी का जो टेक्स्ट था वो अपने आप यहाँ पर आपको दिखाई दे जाएगा और यहाँ पर कैटेगरी में आपको फ्रूट्स को रखते हुए सीधे आपको मार्क बटन पर क्लिक कर देना है।
इसी तरीके से हम तीसरे वाले को भी सिलेक्ट कर लेते हैं। हम यहाँ पर ऑरेंज को सिलेक्ट करते हैं। ऑरेंज को सिलेक्ट करने के बाद वापस से मार्क सिटीजन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको कैटेगरी में फ्रूट्स रखते हुए वापस से मार्क कर देना है। अब हमने इसको मार्क कर दिया। इसी तरीके से अब नीचे की तरफ हम जाते हैं, नीचे क्लिक करके हम स्क्रॉल करके पेजेस को नीचे की तरफ आ जाते हैं। अब आप देखेंगे यहाँ पर हमें वेजिटेबल्स दिखाई दे रहे हैं, तो यहाँ पर हम वेजिटेबल्स की एक कैटेगरी क्रिएट करेंगे उसी तरीके से जैसे हमने फ्रूट्स की कैटेगरी क्रिएट की थी, और उसके बाद उसको भी हम मार्क कर देंगे। तो यहाँ पर हम सबसे पहले इस वर्ड को सिलेक्ट करते हैं। यहाँ पर हमने क्लिक किया स्टार्टिंग में और उसके बाद पूरे लाइन को सिलेक्ट कर दिया और वापस से जैसे हमने मार्क सिटीजन पर क्लिक किया तो वो पूरा का पूरा मैटर हमारा यहाँ पर दिखाई दे गया। और उसके बाद यहाँ पर हम कैटेगरी क्रिएट करेंगे, तो यहाँ पर हम वापस से ड्रॉप डाउन वाले बटन पर क्लिक करेंगे। नीचे की तरफ आकर के आप किसी भी नंबर को सिलेक्ट कर लीजिए और यहाँ पर कैटेगरी पे क्लिक कर दीजिए। और यहाँ पर इसकी जो कैटेगरी का नाम हमें देना है वो हम देते हैं वेजिटेबल्स। तो यहाँ पर हम टाइप कर देते हैं वेजिटेबल्स। वेजिटेबल्स लिखने के बाद आप यहाँ पर रिप्लेस वाले बटन पर क्लिक कर दीजिए और उसके बाद वेजिटेबल को सिलेक्ट करके यहाँ पर ओके बटन पे क्लिक कर दीजिए। इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर हमारी जो कैटेगरी है वो यहाँ पर वेजिटेबल्स ऐड हो चुकी है। और उसके बाद हम सेकंड वाली कैटेगरी को यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं। इसको हमने क्लिक किया, क्लिक करने के बाद पूरे मैटर को सेलेक्ट किया, वापस से मार्क सिटीजन पर क्लिक किया, मैटर हमारा यहाँ पर ऐड हो गया। वेजिटेबल कैटेगरी हम रखते हुए यहाँ पर इसे मार्क कर देंगे। इसी तरीके से नीचे की तरफ हम जाते हैं, तीसरे वाले को भी हम सिलेक्ट कर लेते हैं। हमारी कैटेगरी यहाँ पर रिप्रेजेंट हो जाएगी। कैटेगरी में आपको वेजिटेबल रखना है और वापस से इसको मार्क कर देना है। इसी तरीके से बाकी की जितनी भी कैटेगरीज है आप इस तरीके से मार्क कर सकते हैं। तो फटाफट हम तीसरी कैटेगरी को भी यहाँ पे मार्क कर लेते हैं। नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको जंक फूड दिखाई देगा और जंक फूड की आपको यहाँ पर कैटेगरीज दिखाई देंगी। तो फिलहाल हम फटाफट यहाँ पर वापस से इसको सिलेक्ट करते हैं, यानी इस पर क्लिक करते हैं इसकी कैटेगरी को और मार्क सिटीजन पर क्लिक कर देते हैं। और इसके बाद वापस से इसका भी हम यहाँ पर कैटेगरी क्रिएट कर लेते हैं। तो वापस से ड्रॉप डाउन पर क्लिक करेंगे, नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे, किसी भी नंबर को सिलेक्ट करके यहाँ पर हम कैटेगरी पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम कैटेगरी का एक नाम दे देते हैं, जैसे हम यहाँ पर दे देते हैं जंक फूड। जंक फूड नाम देने के बाद हम यहाँ पर रिप्लेस पे वापस से क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर ओके बटन पे क्लिक कर देंगे। ओके बटन पे क्लिक करने के बाद आप देखेंगे जंक फूड की कैटेगरी यहाँ पे ऐड हो चुकी है और आपको सीधे मार्क बटन पर क्लिक कर देना है। नीचे की तरफ आप जाएंगे, सेकंड वाला जो हमारा कैटेगरी है हम इसको सेलेक्ट करेंगे, वापस से मार्क सिटीजन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम सीधे मार्क पे क्लिक कर देंगे। मार्क पे क्लिक करने के बाद हम इसे यहाँ से क्लोज कर देते हैं। क्लोज करने के बाद आप देखेंगे इसके नीचे की तरफ हमने अभी एक कैटेगरी को यहाँ पर छोड़ रखा है। इसको मैंने यहाँ पर क्यों छोड़ा है इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। सबसे पहले मैं इसका इंडेक्स क्रिएट कर लेता हूँ। तो सबसे पहले हम यहाँ पर सबसे पहले वाले पेज पर यहाँ पर चले जाएंगे। फर्स्ट पेज पर आने के बाद यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको चले जाना है यहाँ पर वापस से रेफरेंस टैब पर, और रेफरेंस टैब में आपको यहाँ पर दिखाई देगा इंसर्ट टेबल ऑफ अथॉरिटीज, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको केसेस दिखाई देगा, यानी आपको यहाँ पर एक फॉर्मेट दिखाई देगा कि इस तरीके का आप फॉर्मेट इंसर्ट कर रहे हैं।
और उसके बाद यहाँ पर आपको कैटेगरीज दिखाई देगी। अब मान लीजिए हम केवल फ्रूट्स की कैटेगरी को इंसर्ट करना चाहते हैं तो आप सीधे फ्रूट को सेलेक्ट करके जैसे ही यहाँ पर ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके पास केवल फ्रूट्स की कैटेगरी यहाँ पर दिखाई देगी। इसके अलावा अगर आप वेजिटेबल को इंसर्ट करना चाहते हैं तो वेजिटेबल सेलेक्ट कर सकते हैं और जंक फूड चाहते हैं तो जंक फूड। बेसिकली हम चाहते हैं कि हमारे पास जितनी भी हमने कैटेगरीज बनाई है वो सभी कैटेगरीज हमारे यहाँ पर रिप्रेजेंट हो, तो उसके लिए आपको यहाँ पर ऑल को सेलेक्ट करना होगा। ऑल को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आप टैप लीडर के अंदर अपने हिसाब से जो भी डॉट्स सेलेक्ट करना चाहते हैं या जो भी लाइनिंग सेलेक्ट करना चाहते हैं वो यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। हम बाय डिफॉल्ट इसको वही रहने देंगे। और नीचे की तरफ आप देखेंगे आपको फॉर्मेट भी दिखाई देगा, जिसमें से आप कोई भी फॉर्मेट यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो बाय डिफॉल्ट जो फॉर्मेट हमारा यहाँ पर है उसी को रहने देते हैं और नीचे की तरफ हम सीधे ओके बटन पे यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। जैसे ही हम ओके बटन पे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर कैटेगरी वाइज जो भी हमारा इंडेक्स था वो यहाँ पर रिप्रेजेंट हो जाएगा। अब यहाँ पर आप देखेंगे आपको काफ़ी सारे मार्क्स यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं पूरे पैराग्राफ में। तो इस मार्क को हटाने के लिए आपको सीधे जाना है यहाँ पर होम बटन पर और होम टैब पर जाने के बाद आपको यहाँ पर दिखाई देगा शो और हाइड का एक ऑप्शन, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे जितने भी आपके यहाँ पर ब्रेक्स लगे हुए थे या जितने भी आपके मार्क्स थे वो सभी यहाँ से हट चुके हैं। अब आप देखेंगे हमने फ्रूट्स में यहाँ पर तीन कैटेगरी को ऐड किया था, वेजिटेबल में भी हमने तीन कैटेगरी को ऐड किया था, बट यहाँ पर फिलहाल दो ही कैटेगरी यहाँ पर आ रही है, पहली वाली कैटेगरी यहाँ पर दिखाई नहीं दे रही है। इसी तरीके से जंक फूड में हमने केवल दो कैटेगरी को ही ऐड किया था। तो अब हमें करना क्या है, जो हमारी एक कैटेगरी वेजिटेबल में यहाँ पर रिप्रेजेंट नहीं हो रही है तो उसको हम यहाँ पर अपडेट करेंगे। तो उसको अपडेट करने के लिए आपको वापस से वेजिटेबल वाले पेज पर जाना है, यानी हम चले जाते हैं वेजिटेबल्स वाले पेज पर और पहली वाली कैटेगरी को यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। पहली वाली कैटेगरी को सेलेक्ट करने के बाद आपको वापस से रेफरेंस टैब में जाना है और वापस से यहाँ पर मार्क साइटेशन पर क्लिक कर देना है। मार्क साइटेशन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर इसको सेलेक्ट करके और आपको यहाँ पर कैटेगरी सेलेक्ट करनी है। तो ये जो हमारी कैटेगरी है वो वेजिटेबल है, तो यहाँ पर हम वेजिटेबल को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर मार्क बटन पे क्लिक कर देंगे। मार्क करने के बाद अब हमारी जो लास्ट कैटेगरी थी जंक फूड वाली, वो भी यहाँ पर नहीं आ रही थी, तो हम स्क्रॉल करके यहाँ पर नीचे चले जाते हैं। नीचे जाने के बाद आप देखेंगे सबसे लास्ट पेज में हमारा तीसरे नंबर पर आपको दिखाई देगा अफोर्डेबल प्राइस, यानी ये जो कैटेगरी है वो हमारी जंक फूड की कैटेगरी है, तो उसको हम यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। सेम इसी तरीके से मार्क साइटेशन पर यहाँ पर हम मार्क करके क्लिक करेंगे और यहाँ से हम वेजिटेबल्स की जगह पर यहाँ पर ले लेंगे जंक फूड, और जंक फूड लेने के बाद यहाँ पर हम मार्क बटन पे क्लिक कर देंगे। मार्क बटन पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आप इसे क्लोज कर दीजिए। क्लोज करने के बाद आप यहाँ पर चले जाइए सबसे ऊपर जहाँ पर आपकी टेबल बनी हुई है, और उसके बाद आपको यहाँ पर जिस भी कैटेगरी को ऐड कराना है, मान लीजिए हम वेजिटेबल वाली कैटेगरी को ऐड कराना चाहते हैं तो सिंपली हम वेजिटेबल वाली कैटेगरी को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद आपको जाना है, यहाँ पर आपको दिखाई देगा एक अपडेट टेबल का एक ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो आप देखेंगे हमारी तीनों कैटेगरी यहाँ पर रिप्रेजेंट हो गई, यानी पहली वाली जो कैटेगरी थी वो यहाँ पर नहीं आ रही थी, वो भी आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगी। सेम इसी तरीके से अगर हम जंक फूड को अपडेट करना चाहते हैं तो यहाँ पर हमें जंक फूड को सेलेक्ट करना होगा, यानी जंक फूड पर क्लिक करना होगा और वापस यहाँ अपडेट टेबल पर क्लिक करना होगा। जैसे हम अपडेट टेबल पर यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे थर्ड वाला जो हमारा ऑफर्डेबल प्राइस था वो यहाँ पर पेज नंबर फाइव पर है, जो कि आपको यहाँ पे दिखाई दे जाएगा। वापस से आपको होम टैब पर जाना है और इस मार्क को यहाँ से हटा देना है। तो आप देखेंगे आपका जो कैटेगरी वाइज इंडेक्स था वो यहाँ पर क्रिएट हो चुका है। तो दोस्तों इस तरीके से आप एम एस वर्ड के अंदर मार्क साइटेशन का यूज कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।